Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and Editorial Analysis of 21st of December 2022. तो गाइस आज है तारीख 21 दिसंबर 2022 और है वेडनेसडे। देखेंगे आज के The Hindu कंप्लीट न्यूज़पेपर को। कंप्लीट न्यूज़पेपर को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को इस लेक्चर का PDF चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम, देन उसके बाद जाके सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav education UPSC. As you can see guys, आप लोगों को ये वाला चैनल मिल जाएगा। इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। ज्वाइन करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पर डेली बेसिस पर लेक्चर का PDF मिल जाता है, डेली करंट अफेयर के वीडियो का PDF मिल जाता है और डेली बेसिस पर बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं। नाउ बढ़ते हैं आगे। आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी लोगों को मैप में जाकर देखना है फिनलैंड को, कहाँ पर है ये एग्जैक्टली लोकेटेड, अच्छे से मैप में देखना। देन उसके बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। साथ ही साथ एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि UPSC प्रीवियस ईयर साल 2021 के प्रीलिम्स में पूछा गया था। डेली बेसिस पर हम लोग यहाँ पर एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन क्या बोलता है, इंडिया के रेफरेंस में कुछ नाम दिए गए हैं, देदवाना, कुचामन, सारगोल, खातू। ये जो नाम है ये आखिरकार किस चीज़ के नेम है आपको बताना है। Option A glaciers, option B mangrove areas, option C Ramsar sites या फिर ऑप्शन डी सेलिन लेक्स। तो इसका सही आंसर आप सभी को नीचे कमेंट सेक्शन में देना है। एटलीस्ट सभी को इसमें पार्टिसिपेट करना है, जैसा मैं आप लोगों से डेली बेसिस पर बोलता हूँ। बाय द वे, इसका जो करेक्ट आंसर है वो मैंने आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दिया है, वहाँ से भी चेकआउट कर सकते हो। और अगर वहाँ पर आंसर नहीं मिलता है तो भी कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, वीडियो के लास्ट में इसके करेक्ट आंसर का डिस्कशन हम लोग करेंगे। तो चलो शुभारंभ करते हैं और चलते हैं सबसे पहले थंबनेल वाले इंपॉर्टेंट आर्टिकल की तरफ। वैसे आप लोगों को पता होगा, कुछ दिन पहले हम लोगों ने अपने वीडियो के अंदर डिस्कस भी किया था कि 15 दिसंबर को हम लोगों ने अपने देश की सबसे ताकतवर बलिस्टिक मिसाइल जिसका नाम है अग्नि 5, उसका सक्सेसफुल ट्रायल कर लिया था। अब जब स्टार्टिंग में उसका ट्रायल किया गया था तो कितनी रेंज बताई जा रही थी, लगभग 5500 किलोमीटर की रेंज बताई जा रही थी कि ये जो मिसाइल है ये इतनी दूर तक जाकर अपने टारगेट को हिट कर सकता है। लेकिन हुआ क्या, उसके अगले दिन ही सरकार की साइड से एक और स्टेटमेंट निकल कर आता है। स्टेटमेंट ये निकल कर आता है कि इसकी जो रेंज है वो हम बढ़ा भी सकते हैं। चाइना जिसका दावा कर रहा था कि इसकी रेंज साढ़े पाँच हज़ार नहीं सात आठ हज़ार किलोमीटर के आसपास होगी, वो चीज़ सरकार ने खुद अपनी साइड से मेंशन कर दी थी इसके टेस्ट के अगले ही दिन पर। ये मेंशन किया कि इसकी रेंज साढ़े पाँच हज़ार से भी बढ़ाकर हम लोग सात हज़ार के आसपास भी कर सकते हैं। तो अगेन अचानक से सबको सरप्राइज़ मिल गया कि इसकी यहाँ पर रेंज इतनी लंबी जा सकती है, सात हज़ार किलोमीटर तक का टारगेट को यहाँ पर ये हिट कर सकती है। ठीक है, ये इन्फॉर्मेशन निकल कर आ जाती है। लेकिन उसके बाद तीन चार दिनों से ढेर सारे आर्टिकल्स पब्लिश हो रहे हैं अलग अलग न्यूज़पेपर में। इनफैक्ट इंडिया में तो इसके बारे में चर्चा हो ही रही है, इसके साथ साथ इंटरनेशनल लेवल पर भी, यानी अलग अलग कंट्रीज़ के अंदर भी जो अखबार हैं वहाँ पर इसके बारे में इंफॉर्मेशन निकल कर आ रही है। वो क्या निकल कर आ रही है, क्या जो अग्नि 5 मिसाइल की टेस्टिंग जो भारत ने की है वो अग्नि फाइव मिसाइल क्या एक हाइपरसोनिक मिसाइल है? अब ये हाइपरसोनिक मिसाइल क्या है, ये कॉन्सेप्ट आप सीखोगे। इवन जो मिसाइल के कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स हैं वो आपको यहाँ पर आज पता चलेंगे, जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा रेलिवेंट है। तो मैं आपको थोड़े से आर्टिकल्स दिखाता हूँ। यहाँ पर आप देखोगे यूरोएशियन टाइम्स ने यहाँ पर पब्लिश किया है, फर्स्ट पोर्ट ने पब्लिश किया है, उसके बाद यहाँ पर दैनिक भास्कर यानी इंग्लिश हिंदी सभी आर्टिकल्स यहाँ पर पब्लिश हुए हुए हैं। जैसा आप देख पा रहे होंगे, did India test hypersonic missile, फिर हिंदी में आर्टिकल्स पब्लिश हुए हैं, क्या जिसे अग्नि फाइव बता रहे हो वो हाइपरसोनिक मिसाइल है। समझते हैं आखिरकार क्या होती हैं हाइपरसोनिक मिसाइल्स। तो जैसे हम लोगों ने यहाँ पर इसका सक्सेसफुल परीक्षण कर लिया था, तो उसके बाद जो बहुत सारे मिनिस्टर्स हैं उन्होंने डीआरडीओ को बधाई दी, क्योंकि ये सारी चीज़ें पॉसिबल हो पाई हैं हमारे डीआरडीओ के माध्यम से। तो डीआरडीओ को यहाँ पर कॉन्ग्रेचुलेट भी किया गया अलग अलग मिनिस्ट्रीज़ के माध्यम से। अब होता क्या है कि इसी दौरान बहुत सारे जो इंडिपेंडेंट डिफेंस एक्सपर्ट्स हैं, डिफेंस के मामले में अपने आप में ही वो एक्सपर्ट्स हैं, उनका कहना यह है कि जो भारत ने अग्नि फाइव मिसाइल का सक्सेसफुल परीक्षण किया है ना, ये जिस प्रकार से उड़ कर गई है मिसाइल, ये कहीं ना कहीं शंका पैदा कर रही है कि ये एक हाइपरसोनिक मिसाइल है। अच्छा, ऐसे कैसे? तो देखो इस चीज़ को समझना, पहले आपको दो कॉन्सेप्ट्स जानने हैं। जो मिसाइल्स होती हैं, एक तो होती है बैलिस्टिक मिसाइल और एक होती है क्रूज़ मिसाइल। ठीक है, अब ये कैसे काम करती हैं चलो समझते हैं। देखो इस वाले पर्टिकुलर पिक्चर में थोड़ा ध्यान से देखना। अच्छा चलो यहाँ पे समझाने से अच्छा है मैं आपको यहीं पर समझा देता हूँ। पहले हम लोग समझते हैं बैलिस्टिक मिसाइल का कॉन्सेप्ट। देखो मान लो यहाँ पे आपने यहाँ से क्या किया है, मिसाइल को लॉन्च किया है और यहाँ पर है हमारा एक टारगेट, ठीक है ना, यहाँ पे हमें अपनी मिसाइल को हिट करवाना है। अभी हम क्या सीख रहे हैं, बैलिस्टिक मिसाइल। तो सपोज़ यहाँ से हमने बैलिस्टिक मिसाइल को लॉन्च किया तो वो कैसे जाती है? बैलिस्टिक मिसाइल को लॉन्च करने के बाद पहले वो यहाँ से अंतरिक्ष में जाएगी, ऊपर जाएगी, यानी कि हमारे पूरे वातावरण को, एटमॉस्फेयर को छोड़कर ऊपर जाएगी। ऊपर जाने के बाद में बिल्कुल अपनी पीक पर पहुँच जाएगी। पीक पर पहुँचने के बाद में अपनी दुगनी स्पीड से वो नीचे गिरना स्टार्ट करेगी और जाकर अपने टारगेट को हिट करेगी। ठीक है, तो ये बेसिकली कौन सी मिसाइल्स होती हैं, बैलिस्टिक मिसाइल होती हैं। आओ अब दूसरे कॉन्सेप्ट को जानते हैं। एक होती है क्रूज़ मिसाइल। अब ये क्रूज़ मिसाइल कैसे चलती हैं इसको समझना। मान लो यहीं से अगेन हम लोगों ने क्रूज़ मिसाइल को भी लॉन्च किया और इधर है यहाँ पर हमारा टारगेट। तो क्रूज़ मिसाइल का जो रास्ता होता है ना वो इस प्रकार से होता है, ऐसे जाकर वो अपने टारगेट को हिट करती है। तो बैलिस्टिक मिसाइल का रास्ता अंतरिक्ष में गई, अंतरिक्ष से वापस से आकर अंदर टारगेट को हिट करी, ये आपको समझ में आया। लेकिन क्रूज़ मिसाइल का रास्ता इस प्रकार से हो जाता है, ये भी क्लियर हो गया। ठीक है, अब जो अग्नि फाइव मिसाइल है, जो हमने रिसेंटली टेस्टिंग करी है, ये बैलिस्टिक मिसाइल है। ठीक है, तो बैलिस्टिक मिसाइल है तो मतलब इसको कैसे जाना चाहिए था, लॉन्च करते ही ये पहले अंतरिक्ष में जाती, ऊपर जाती, यानी हमारे जो वातावरण उसको छोड़कर ऊपर जाती, अपने पीक पर जाने के बाद में वापस से आकर नीचे अपने वो टारगेट को हिट करती।
करेक्ट बात है, चलो सही है। तो ये हमारी जो अग्नि फाइव मिसाइल है वो एक बैलिस्टिक मिसाइल है। लेकिन जो हमारे इंडिपेंडेंट डिफेंस एक्सपर्ट्स हैं उनका कहना यह है कि यह अंतरिक्ष में तो गई ही नहीं, इसका जब आप रास्ता देखोगे ना तो ये शहरों के ऊपर से उड़ती हुई गई है और जाकर यहाँ पे अपना जो भी रेंज वगैरह जितना भी सेट किया था, जो भी टारगेट था, वहाँ पे जाके हिट करी है। ये ऊपर की साइड में मिसाइल गई नहीं। जब ऊपर की साइड में मिसाइल ये नहीं गई तो ये बैलिस्टिक मिसाइल कहलाएगी ही नहीं। तो इसका जो पाथ है ना, इसकी चक्कर में काफ़ी सारे लोगों को डाउट हो चुका है कि ये एक बैलिस्टिक मिसाइल नहीं है, बेसिकली ये कहीं ना कहीं एक हाइपरसोनिक मिसाइल की टेस्टिंग कर दी है इंडिया ने। अब आप सोच रहे होंगे हाइपरसोनिक मिसाइल क्या होती है। देखो हाइपरसोनिक मिसाइल अपने आप में ही बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन मिसाइल्स होती हैं, मतलब उसकी टक्कर कोई दूसरी मिसाइल नहीं कर सकती। इनफैक्ट आज के समय में भी रशिया, अमेरिका जैसी कंट्रीज़ है जिनके पास में यहाँ पे हाइपरसोनिक मिसाइल है। इनफैक्ट रशिया टॉप पर है, उसके बाद अमेरिका, उसके बाद चीन यहाँ पर है। ये तीन कंट्रीज़ है जिनके पास में हाइपरसोनिक मिसाइल नज़र आती हैं। बाकी आप देखोगे तो इंडिया भी इसके ऊपर काम कर रहा है, बहुत लंबे समय से टेस्टिंग कर रहा है। तो होता यहाँ पर यह है कि जैसे ही ये इन्फॉर्मेशन निकल कर आती है ना, तो कुछ लोग इसको और कंफर्म करने के लिए कुछ और रिसर्च करते हैं, और कंफर्म करने के लिए कुछ और इंडिपेंडेंट रिसर्चर्स ने क्या बोला कि हो सकता है, देखो हम कुछ कह नहीं सकते, हाइपरसोनिक मिसाइल हो सकती है। कैसे? क्योंकि 2018 से ही जो हमारा डीआरडीओ है, डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन, वो यहाँ पर इस हाइपरसोनिक मिसाइल की टेस्टिंग कर रहा है। और हम लोगों ने यहाँ पर 2020 के अंदर हाइपरसोनिक टेक्नोलॉजी जो डिमॉन्स्ट्रेटेड है ना, एक एचएसटीवी करके, इसका हम लोगों ने सक्सेसफुली परीक्षण कर लिया था। तो डीआरडीओ बेसिकली 2018 से काम कर रहा है, हमारे पास में टेक्नोलॉजी के ऊपर डेवलपमेंट काफ़ी ज़्यादा ऑलरेडी हो चुका है। फिर उसके बाद एक और चीज़ निकल कर आती है, इसको कंफर्म करने के लिए और भी डिफेंस एक्सपर्ट्स इसके साथ जुड़े। उनका कहना यहाँ पर यह है कि इंडिया अभी ब्रह्मोस टू के ऊपर काम कर रहा है। आपको पता होगा ब्रह्मोस मिसाइल के बारे में, जो ब्रह्मोस मिसाइल है ये हमने रशिया के साथ में मिलकर बनाई है। तो अभी यहाँ पर क्या हो रहा है कि ब्रह्मोस टू के ऊपर काम किया जा रहा है। जो ब्रह्मोस टू की रेंज होने वाली है वो 1500 किलोमीटर के आसपास होगी, और ब्रह्मोस टू की जो स्पीड होगी, इसकी जो गति होगी इस मिसाइल की, वो कितनी होगी, जो साउंड होती है, जैसे जो ध्वनि है जो मैं बोल रहा हूँ, आवाज़ जो हमारी निकल रही है, उससे सात आठ गुना ज़्यादा स्पीड होगी ब्रह्मोस टू की। उसी प्रकार से जो हाइपरसोनिक मिसाइल्स हैं इनकी भी यहाँ पे पाँच से दस गुना ज़्यादा स्पीड होती है साउंड से। साउंड से पाँच से दस गुना ज़्यादा स्पीड देखने को मिलती है इन हाइपरसोनिक मिसाइल्स के अंदर में। समझ रहे हो इस बात को? यानी जो ध्वनि होती है ना, साउंड, उससे भी तेज़ है। अपनी टारगेट को ये पहले हिट कर जाएगी, इसकी आवाज़ बाद में आएगी। तो आप इमेजिन कर सकते हो कि आखिरकार इसकी क्या लेवल की स्पीड होगी। ठीक है, ये बात क्लियर हो गई। तो इसी को लेकर ये ढेर सारे आर्टिकल्स अभी के समय पर पब्लिश हो रहे हैं। अभी यहाँ पर मैंने आपको बता दिया किसके बारे में, हाइपरसोनिक मिसाइल के बारे में और साथ ही साथ में क्रूज मिसाइल के बारे में, सॉरी बैलिस्टिक मिसाइल के बारे में और क्रूज मिसाइल के बारे में। हाइपरसोनिक मिसाइल की बात करते हैं तो देखो बैलिस्टिक मिसाइल ऐसे जाती है, आपने समझ लिया था। हाइपरसोनिक मिसाइल इस प्रकार से जाती है, ठीक है ना। हाइपरसोनिक मिसाइल भी मतलब अंतरिक्ष से बाहर नहीं चली जाती है, मतलब अंतरिक्ष में नहीं जाती है, ज़्यादा ऊपर नहीं जाती है, लेकिन फिर भी उसका जो लेवल है वो थोड़ा सा नीचे रहता है। जैसा कि यहाँ पर इस प्रकार से अभी हमने अग्नि फाइव की टेस्टिंग करी है ना, जैसे ये उड़कर गया था बिल्कुल उसी प्रकार से यहाँ पर टेस्टिंग होती है, मतलब उसी प्रकार से उड़कर जाती है हाइपरसोनिक मिसाइल भी।
बात क्लियर हो गई। हाइपरसोनिक मिसाइल के अंदर जो स्पीड होती है, मैंने आपको बताया साउंड से लगभग पाँच गुना ज़्यादा तेज़ स्पीड होती है, तो ये अपने टारगेट को हिट कर जाएगा। इसकी आवाज़ बाद में आती है, तो आप समझ सकते हो कि इसकी हाई स्पीड ज़्यादातर देखने को मिलती है। और अगर मैं इन डिफेंस सिस्टम का जो स्ट्रेंथ है इसके बारे में समझाऊं तो ये जो मिसाइल है ये लगभग 5000 से 12000 किलोमीटर तक की रफ्तार से उड़ सकती है, तो आप ये देख सकते हो। उसके बाद में जो स्पीड इनकी काफ़ी तेज़ होती है, ऊंचाई ज़्यादा होती नहीं है, और ऊंचाई ना होने की वजह से जो रडार है वो भी इनको नहीं पकड़ पाता। इसकी चक्कर में ये मिसाइल और मजबूत हो जाती है। इन मिसाइलों का दुनिया में जो कोई भी डिफेंस सिस्टम है वो इसको मात नहीं दे सकता। आपको पता होगा ना कि मिसाइल को तोड़ने के लिए जैसे कि इसराइल का आयरन डोम सिस्टम है, अमेरिका का थार्ड सिस्टम है, ऐसे अलग देशों का अपना अपना सिस्टम है जो कि मिसाइल को मात देने के लिए बनाए गए हैं। बट यहाँ पर इस मिसाइल को मात नहीं दे सकते, ऐसा भी यहाँ पर जो डिफेंस एक्सपर्ट्स है वो इसकी गारंटी देते हैं। देन उसके बाद यहाँ पर इन मिसाइल्स के अंदर 480 किलोग्राम तक के जो परमाणु हथियार हैं उनको ले जाने की भी यहाँ पर कैपेबिलिटी यानी सक्षमता देखने को मिलती है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो कि यहाँ पर इसमें ये पाई जाती है कि आप हवा में ही इन हाइपरसोनिक मिसाइल्स का जो रास्ता है वो बदल सकते हो। ठीक है, हवा में ही रास्ता बदलने की क्षमता लेकर चलती है ये मिसाइल। और इनफैक्ट यहाँ पर टारगेट चेंज करना हो तो वो टारगेट भी चेंज किया जा सकता है हवा में चलते चलते इन मिसाइल्स का। तो ये यहाँ पर इस मिसाइल की स्ट्रेंथ है। बात क्लियर हो गई, समझ में आ गया हाइपरसोनिक मिसाइल्स क्या होती हैं। अब मैं आपको थोड़ी सी और इन्फॉर्मेशन देता हूँ। वो इन्फॉर्मेशन है जैसे रशिया के पास में आज के समय पर हाइपरसोनिक मिसाइल है। इनफैक्ट आपने देखा होगा जो रशिया यूक्रेन का वॉर हुआ था ना, इसमें बीच में एक मिसाइल की चर्चा हो रही थी, किंजल हाइपरसोनिक मिसाइल, है ना। तो जो किंजल हाइपरसोनिक मिसाइल है ये रशिया का ही है। इसके अलावा रशिया के पास में थ्री एम डबल टू करके और भी मिसाइल्स देखने को मिलेंगे। अमेरिका के पास में भी हाइपरसोनिक मिसाइल्स हैं और चाइना के पास में भी, चाइना भी इसकी टेस्टिंग कर चुका है। अब यहाँ पर बात ये बोली जा रही है कि इंडिया भी टेस्टिंग को लेकर बहुत समय से काम कर रहा है, बट इंडिया ने भी अभी सक्सेसफुली इसको टेस्ट कर लिया है, लेकिन ना अग्नि फाइव का नाम दिया है, अग्नि फाइव के पीछे यहाँ पर हाइपरसोनिक की टेस्टिंग करी गई है। आई होप आपको बात क्लियर हो गई है। आगे ये कितना इन्फॉर्मेशन सटीक होती है वो आगे पता चलेगा आगे, क्योंकि डीआरडीओ से काफ़ी सारे सवाल पूछे गए हैं, डीआरडीओ को यहाँ पे काफ़ी सारे ट्वीट करे गए हैं, तो डीआरडीओ इसके बारे में जवाब देगा, तो उसके बारे में आपको एक कन्फर्मेशन मिल जाएगी आने वाले समय में। बात क्लियर हो गई। नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं। नाउ अगला जो आर्टिकल आपको यहाँ पर दिख रहा है पेज नंबर वन पर, वो बात करता है new scanner to speed up security check at airports. जो भी हमारे हवाई अड्डे होते हैं, एयरपोर्ट होते हैं, अब आप जाते हो आपकी पूरी चेकिंग होती है। अब आप जो भी सामान यहाँ पर आपका जो भी लगेज होता है उसकी चेकिंग की जाती है। अब होता यह है कि आपने देखा भी होगा कि एयरपोर्ट्स के ऊपर आपका लैपटॉप, मोबाइल, चार्जर, ये सारी चीज़ें निकलवा ली जाती हैं, है ना, क्योंकि ये सब आपका बैग से निकलवा लिया जाता है, ऐसा यहाँ पर आपने देखा होगा। क्योंकि हमारे पास में सिक्योरिटी सिस्टम इतना अच्छा है नहीं, क्योंकि फिर वो इन्हीं को डिटेक्ट करेगा।
और इन्हीं को डिटेक्ट कर कर अलर्ट जारी करेगा। तो इस वजह से इन सामान को निकाल लिया जाता है। तो बात यहाँ पर यह की जा रही है कि अभी हम लोग एक नई टेक्नोलॉजी के ऊपर काम कर रहे हैं जिससे कि आपको ये जो सामान है, लैपटॉप वगैरह जो है, मोबाइल फ़ोन है, चार्जर है, इसको बैग से निकालने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। ये जो टेक्नोलॉजी है ये बैग के ऊपर से यहाँ पर टेस्टिंग कर देगी और चेकिंग कर लेगी और इससे हमारा जो सिक्योरिटी चेक है वो और ज़्यादा मजबूत होने वाला है। तो नया स्कैनर यहाँ पर ये आने वाला है जो कि क्या करेगा, हमारे एयरपोर्ट के अंदर सिक्योरिटी चेकअप को और ज़्यादा बढ़ा देगा, क्योंकि अभी के समय पर थोड़ा टाइम भी लगता है। बट होगा क्या कि अब तुरंत जो भी बैग्स होते हैं ना, जिसके अंदर जो कैबिन बैग्स होते हैं बेसिकली, अब वहाँ से आपको जो सामान है अपना इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है खासकर, उसको रिमूव करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, ठीक है ना। तो यहाँ पर इसके बारे में इन्फॉर्मेशन दी गई है। तो ये सारी चीज़ें कौन लेकर आ रहा है, हमारे पास एक बॉडी है जिसका नाम है बी सी ए एस, जिसका नाम है bureau of civil aviation security. तो ये बेसिकली यहाँ पर जल्द ही कुछ नॉर्म्स, कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन लेकर आने वाला है। लगभग एक अंदाज़ा बताया जा रहा है एक महीने के अंदर अंदर ये रूल्स एंड रेगुलेशंस आ जाएंगे। मॉडर्न इक्विपमेंट्स यहाँ पर यूज़ करे जाएंगे एयरपोर्ट्स के अंदर, नए नए इक्विपमेंट्स, नई नई टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाएगा ताकि जो बैग्स हैं, बैग्स के ऊपर से यहाँ पर उस उनकी स्क्रीनिंग कर ली जाए, उनकी चेकिंग कर ली जाए, उनमें से जो इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है उनको रिमूव करने की आवश्यकता ना पड़े। और इस पूरे पर्टिकुलर टेक्नोलॉजी के अंदर में हम लोग अलग अलग टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करेंगे, जैसे कि डुअल एक्सरे हो गया, कंप्यूटर और टोमोग्राफी हो गया, देन उसके बाद में न्यूरॉन बीम टेक्नोलॉजी हो गई, सॉरी न्यूट्रॉन बीम टेक्नोलॉजी हो गई। तो ये इस पर्टिकुलर जो टेक्नोलॉजी को मैंने आपको बताया ना, ये तीन चार टेक्नोलॉजी हैं जिनका हम लोग यहाँ पर इस्तेमाल करने वाले हैं, जिससे यहाँ पर जो भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस हैं बैग से वो रिमूव करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। ये ऊपर से यहाँ पर उस बैग की जो स्क्रीनिंग है वो कर लेगा, ठीक है। और चेकिंग भी बहुत जल्दी होगी, चेकिंग की जो स्पीड है वो काफ़ी तेज़ी से बढ़ जाएगी, ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है। और इससे फ़ायदा मिलेगा एयरपोर्ट्स के ऊपर, क्योंकि अभी के समय पर जो एयरपोर्ट्स हैं वो थोड़े से ओवर क्राउडेड नज़र आ रहे हैं, भीड़ ज़्यादा नज़र आ रही है। कोविड के बाद देखो, कोविड से पहले सही सिचुएशन थी, कोविड में बीच में अगर हम बात करें तो बिल्कुल एयरपोर्ट्स पर आना जाना बिल्कुल बंद हो गया था लोगों का। फिर उसके बाद में कुछ टाइम तक मामला ऐसे ही रहा, हल्का रहा, कोई भीड़ भाड़ नहीं चल रही थी। बट अभी के समय पर चीज़ें वापस से पहले लेवल पर ही पहुंच चुकी हैं। इनफैक्ट 11 दिसंबर को हमने दिल्ली एयरपोर्ट पर बहुत ज़्यादा भीड़ देखी थी, एक ओवर क्राउडेड भीड़ हो रही है, ठीक है ना। तो यहाँ पर जो टेक्नोलॉजी है, ये टेक्नोलॉजी का जब हम लोग यूज़ करेंगे तो इससे ये प्रॉब्लम भी यहाँ पर थोड़ी सी रिजॉल्व होती हुई नजर आएगी, क्योंकि जो चेकिंग की स्पीड है वो थोड़ी सी इंक्रीज़ हो जाएगी, ठीक है। तो आने वाले समय में यानी एक महीने के अंदर अंदर कुछ नॉर्म्स आएंगे, वो आने वाले समय में हम लोग को पता चल जाएगा। अभी के समय पर केवल इतनी ही यहाँ पर इन्फॉर्मेशन दी गई है, बात क्लियर हो गई। अब इस आर्टिकल में एक बॉडी की चर्चा की गई है, तो बी सी एस इसके बारे में जान लो, दो लाइनें हैं, ज़्यादा कुछ इसके बारे में है नहीं, तो कहीं भी अगर क्वेश्चन बन भी जाए तो भी आप आराम से यहाँ पर सॉल्व कर पाओ, ऐसा ना हो कि आपने ना पढ़ा हो, ठीक है ना। तो बी सी एस क्या है, इसकी फुल फॉर्म है bureau of civil aviation security. इसको बनाया गया था जनवरी 1978 में एक कमेटी के रिकमेंडेशन के ऊपर, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो वो कमेटी कौन सी है, पांडे कमेटी। पांडे कमेटी ने रिकमेंड किया था, उसके बाद ही यहाँ पर bureau of civil aviation security को बनाया गया।
अच्छा, इस बॉडी की रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है, जिम्मेदारी क्या है? इसकी जिम्मेदारी है जो रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं वो लेकर आना, ताकि जो हमारे इंटरनेशनल और जो डोमेस्टिक एयरपोर्ट्स हैं इंडिया के अंदर में, ठीक है ना, तो उनको हम लोग क्या कर सकें, वहाँ पर एक तरीके से जो रूल्स एंड रेगुलेशंस है उसको लेकर आ सकें, वहाँ पर जो सिक्योरिटी है उसको हम लोग मेंटेन कर सकें। तो जो भी एयरपोर्ट्स के ऊपर सिक्योरिटी का काम है वो बेसिकली यहाँ पर उसकी जिम्मेदारी बी सी ए के बी सी ए एस के पास में, यानी bureau of civil aviation security के पास में देखने को मिल जाती है। बात क्लियर हो गई, ठीक है। तो ये एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी इस आर्टिकल के अंदर। और प्रीलिम्स के अंदर स्टेटमेंट वाइज क्वेश्चन बन जाते हैं, तो एक आध क्वेश्चन बन सकता है, ध्यान रखना इसके बारे में। नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं। नाउ आगे बढ़ने से पहले मेक श्योर करना कि वीडियो पे जो लाइक का बटन है यार उसको प्रेस कर देना। एक छोटा सा टारगेट होता है फाइव के प्लस लाइक्स का, जिसको आप लोग अचीव करवा सकते हो। साथ ही साथ में मेरे साथ में इंस्टाग्राम पे कनेक्ट कर सकते हो। इंस्टाग्राम पे जाना, सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav Education, आपको ये वाला प्रोफाइल मिलेगा। यहाँ पे आप मेरे साथ में पर्सनली कनेक्ट कर पाओगे। और स्टार्टिंग में जो भी आपसे सवाल पूछे गए, मैप का क्वेश्चन पूछा गया, स्टार्टिंग में आपसे प्रीलिम्स का क्वेश्चन पूछा गया, उनके आंसर्स नीचे कमेंट सेक्शन में दिया करो, पता चलता रहता है कि हाँ कौन-कौन रेगुलर बेसिस पर आंसर्स दे रहे हैं, ठीक है। फिर उनके नाम भी ध्यान में आने लगते हैं और याद रहने लगते हैं। तो आप लोग प्लीज़ जो आंसर्स हैं वो ज़रूर दिया करो क्वेश्चंस के। नाउ नेक्स्ट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, इसको आप लोग जीएस पेपर नंबर टू पॉलिटी से लिंक कर पाओगे। In fact GS paper number two के अंदर इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशन का टॉपिक भी आ जाता है हमारा, तो उसको भी आप यहाँ पे लिंक कर पाओगे। तो सिलेबस में पूरी तरह से आर्टिकल लिंक होता है, आपको पता होना चाहिए सारी की सारी चीज़ें, मैं आपको डिटेल से बताता हुआ चलूँगा। क्या बात की जा रही है, if not reformed UN will be overtaken by another organisation. मतलब क्या है, यूनाइटेड नेशन का नाम सबने सुना होगा। यूनाइटेड नेशन के छः प्रिंसिपल ऑर्गन्स हैं, सबको पता होगा। इसमें से कई प्रिंसिपल ऑर्गन्स लगातार न्यूज़ में बने रहते हैं, जैसे United Nation Security Council, United Nation General Assembly, है ना, ये तो लगातार न्यूज़ में बने रहते हैं, ये भी पता होगा, लगातार हम पढ़ते रहते हैं। लेकिन होता यहाँ पर यह है कि जो पूरी यूनाइटेड नेशन बॉडी है ना, इसके अंदर एक बदलाव की ज़रूरत है। और ये केवल एक ही कंट्री नहीं कह रही है, दुनिया भर की कई सारी कंट्रीज इसके बारे में मेंशन कर चुकी है कि हाँ बिल्कुल यूनाइटेड नेशन बहुत पुरानी बॉडी हो चुकी है, इसके अंदर बदलाव की ज़रूरत है। और इसके अंदर भी जो इसके अलग अलग ऑर्गन्स हैं ना, जो इसके अंग हैं छः, इसमें से जो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल है, खासकर इसके अंदर बदलाव की ज़रूरत है। और अगर बदलाव नहीं किया गया तो इसकी जगह, इस यूनाइटेड नेशन की जगह कोई और दूसरा ऑर्गेनाइजेशन ले लेगा, कोई और दूसरे ऑर्गेनाइजेशन को ज़्यादा वैल्यू मिलेगी। ये यूनाइटेड नेशन की इमेज आने वाले समय में कुछ नहीं बनेगी अगर यहाँ पर इसके अंदर चेंजेस नहीं करे गए तो। ये बात क्लियर हो गई। ऐसा किसने बोला है? तो ऐसा यहाँ पर बोला गया है रुचिरा कंबोज के थ्रू। अब ये रुचिरा कंबोज कौन है? तो ये इंडिया की एक परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव हैं इन द यूनाइटेड नेशन, इन्होंने ये बात मेंशन करी है।
ठीक है, ये बात क्लियर हो गई। तो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्योंकि इसके ऊपर हम पहले भी काफ़ी बार चर्चा कर चुके हैं। तो बोला गया इनके थ्रू कि देखो यूनाइटेड नेशन के अंदर बदलाव की ज़रूरत है, बदलाव नहीं करोगे तो दूसरी बॉडी यहाँ पर आगे ग्रो कर जाएगी और खासकर जो जी ट्वेंटी ग्रुप है ना, जी ट्वेंटी ग्रुप यहाँ पर यूनाइटेड नेशन की जगह ले लेगा इंटरनेशनल अफेयर के मामले में। ठीक है, ये बात क्लियर हो गई। तो बस इतना छोटा सा यहाँ पर यह आर्टिकल था। ये बार बार इसी के ऊपर जोर देती हैं कि खासकर यूनाइटेड नेशन के अंदर भी जो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल है ना, खासकर इसके अंदर हम लोग को बदलाव की ज़रूरत है। अगर इसके अंदर बदलाव कर दिया जाए तो काफ़ी चीज़ें बेहतर हो जाएंगी, क्योंकि अभी भी दुनिया भर में कुछ कंट्रीज़ ऐसी हैं जिनको रिप्रेजेंटेशन मिलना चाहिए यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर, बट उनको रिप्रेजेंटेशन नहीं मिला है, उनकी आवाज़ वहाँ पर नहीं पहुँचती है यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर। तो ये बात ये मेंशन करती हैं। आओ अब थोड़ा डिटेल से समझते हैं आखिरकार क्या है मुद्दा और क्या क्या प्रॉब्लम्स हैं, क्यों यहाँ पर रिफॉर्म्स की आवश्यकता है, क्यों चेंज करने की बात की जा रही है। क्या यूनाइटेड नेशन पहले की तरह काम नहीं कर रहा है? ये हकीकत बात है, पहले की तरह काम नहीं कर रहा है। यूनाइटेड नेशन बस एक ऐसी बॉडी बन चुकी है जो कि आप किताबों में पढ़ते हो और अभी पढ़ोगे एग्जाम में सवाल आएंगे, बस इसका और कोई काम नहीं है। ऐसा हमने रशिया यूक्रेन के वॉर के समय पर भी देखा था, याद होगा इसके बारे में। चलो मैं आपको थोड़ा डिटेल से लेकर चलता हूँ। तो पहले हम समझेंगे यूएनएससी क्या है, चेंजेस की क्या आवश्यकता है, क्या चेंज करने चाहिए, वो सब कुछ आपको क्लियर होगा। ये तो आर्टिकल की इन्फॉर्मेशन थी, अब मैं आपको कुछ बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ, यानी आर्टिकल से हट के जहाँ से सवाल बनेगा एग्जामिनेशन के अंदर। तो यूनाइटेड नेशन के अंदर मैंने आपको बताया इसके छः प्रिंसिपल ऑर्गन्स हैं। वो छः प्रिंसिपल ऑर्गन्स कौन कौन से हैं? Number one United Nation General Assembly, number two United Nation Trusteeship Council, number three Economic and Social Council, number four International Court of Justice, number five United Nation and the Secretariat. तो कहोगे पाँच ही हुए, छः कौन सा हुआ? छठा तो सबसे इंपॉर्टेंट है ना, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल, इसको अभी हमने गिना ही कहाँ है। तो अभी जिसके अंदर बदलाव करने के बारे में चर्चा की जा रही है, इसको अभी हमने गिना ही नहीं है, तो छठा हो गया यूएनएससी। बात क्लियर हो गई। तो ये इसके छः ऑर्गन्स हैं। अब यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की अगर हम बात करें तो इसको बनाया गया था यूएन चार्टर के थ्रू 1945 में, 1945 में ये बॉडी बनाई गई। अच्छा, यूएनएससी को बनाने का पर्पस क्या था, इसका क्या काम है? इसका काम है दुनिया भर में शांति को बनाने का, शांति और सिक्योरिटी को मेंटेन करने का ये काम करता है, दुनिया भर में कंट्रीज़ को साथ में लेकर आने का काम करता है। बात क्लियर हो गई। और उसके बाद यहीं पर यूनाइटेड नेशन के अंदर सेक्रेटरी जनरल होंगे, और वो सेक्रेटरी जनरल कौन अपॉइंट करता है? इन सेक्रेटरी जनरल को अपॉइंट किया जाता है यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के थ्रू। ठीक है, फिर उसके बाद में यूनाइटेड नेशन के अंदर आप देखोगे यूएनएससी, यूएनजीए यानी कि यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल और यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली, ये जो दोनों बॉडी है ना, ये साथ मिलकर क्या करती हैं, जो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस है इसके जजेस को अपॉइंट करती हैं। यानी सभी कंट्रीज़ के अंदर अलग अलग कोर्ट तो हैं ही, लेकिन जो इंटरनेशनल लेवल पर एक कोर्ट है, जो इंटरनेशनल लेवल पर जो विवाद हो जाते हैं ना, वो कौन से कोर्ट में जाते हैं? इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के अंदर। तो इसके अंदर जो जजेस को इलेक्ट करने की पावर है वो भी यूएनएससी और यूएनजीए के पास में ही है, यानी कि यूनाइटेड नेशन के ही ऑर्गन्स के पास में है।
बात क्लियर हो गई। अब हम लोग बात कर रहे हैं वैसे यूएनएससी की, तो यूएनएससी के अंदर कितने मेंबर्स होते हैं, इसका कॉम्पोजिशन क्या है। सबसे पहली चीज़, यूएनएससी के अंदर टोटल पंद्रह मेंबर्स हैं। अब पंद्रह मेंबर्स में पाँच तो होते हैं परमानेंट मेंबर्स और दस होते हैं हमारे नॉन परमानेंट मेंबर। पांच परमानेंट मेंबर कौन कौन से हैं? इसमें आ जाता है चाइना, फ्रांस, रशिया, यूके और यूएस। ये हो गए आपके पांच परमानेंट मेंबर्स, यानी हमेशा ये बने रहेंगे। और दस नॉन परमानेंट ये हर दो साल में चेंज होते रहते हैं, ध्यान रखना हर दो साल में चेंज होते हैं। ये सवाल UPSC ने पूछा था, नॉन परमानेंट मेंबर का टर्म कितना होता है, टेन्योर कितना होता है, तो दो साल का होता है। बात क्लियर हो गई। अब मैंने आपको बता दिया जो नॉन परमानेंट मेंबर्स हैं इनका जो टेन्योर होता है वो दो साल का होता है, ये क्लियर हो गया है। अब होता यह है कि इसके अंदर पांच परमानेंट मेंबर्स हैं, वो कौन कौन से देश है वो तो आपको क्लियर हो गया, लेकिन बाकी जो दस नॉन परमानेंट मेंबर्स हैं वो कहाँ कहाँ से आते हैं तो उसको समझ लेते हैं। पांच आते हैं अफ्रीकन और एशियन स्टेट से, एक आता है ईस्टर्न यूरोपियन स्टेट से, दो आते हैं लैटिन अमेरिकन स्टेट से, दो आते हैं western Europe and other state से। ठीक है, अब हम बात करते हैं इंडिया की मेंबरशिप के बारे में। तो क्या India United Nation Security Council का हिस्सा है? हाँ बिल्कुल है। तो परमानेंट मेंबर है या नॉन परमानेंट मेंबर? कहोगे कैसी बात कर रहे हो, परमानेंट तो पांच मेंबर हैं ही, वो तो मैंने बता ही दिया है। तो India obviously non permanent member है। तो इंडिया अब की बार लगातार सातवीं बार यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर as a non permanent member चुनकर आया है। तो जनवरी 2021 के अंदर हम नॉन परमानेंट मेंबर बने थे, दो साल तक हम लोग यहाँ पर सर्व करने वाले हैं। मतलब सात बार पहले हो चुका, जनवरी 2021 के अंदर आठवीं बार हम लोग हिस्सा बन चुके हैं as a non permanent member. बात क्लियर हो गई। लेकिन हम लोग मांग ये कर रहे हैं बहुत लंबे समय से, और दुनिया भर की कंट्रीज़ हमें इसमें सपोर्ट भी करती हैं कि हमें भी एक परमानेंट सीट मिले, यानी कि जो पांच परमानेंट मेंबर हैं ना, इनमें छः हो जाएं, एक सीट भारत को भी देनी चाहिए, क्योंकि भारत ऑब्वियसली दुनिया भर में एक बहुत बड़ी कंट्री है, फिफ्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी है, सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन वाली कंट्री है। अभी खैर चाइना है, उसको भी हम ओवरटेक कर देंगे। तो बेसिकली इंडिया को भी एक परमानेंट सीट मिलनी चाहिए यूएनएससी के अंदर, ये यहाँ पर डिमांड रहती है। ऐसा क्यों? इन परमानेंट मेंबर्स के पास में कुछ खास चीज़ है क्या? हाँ, क्या खास है? इनकी वोटिंग पावर्स। वोटिंग पावर्स कैसे? देखो, इन पांच परमानेंट मेंबर्स के पास में वीटो पावर है। वीटो पावर, अब ये क्या होती है? ये बहुत ज़्यादा ताकतवर वाली पावर है। कैसे, मैं आपको समझाता हूँ। देखो, ये टोटल पंद्रह मेंबर हैं। अब मान लो किसी टॉपिक के ऊपर डिस्कशन हुआ, अब डिस्कशन होने के बाद में उस टॉपिक का एक रेजोल्यूशन बनाकर पास किया गया, क्योंकि उसको पास करना पड़ेगा, तो पास किया गया। अब मान लो इन जो पांच परमानेंट मेंबर्स हैं ना, इनमें से एक कंट्री भी अगर यहाँ पर इस रेजोल्यूशन से खुश नहीं है तो वो वीटो कर देगी। वीटो करने का मतलब है कि इस रेजोल्यूशन को ब्लॉक कर सकती है, पास होने से रोक सकती है।
तो आप इमेजिन करो इन पांचों देशों के पास में कितनी पावर्स है, बड़े बड़े मैटर्स को ये रोक सकती हैं और ये करती भी हैं अपने फ़ायदे के लिए या अपने पड़ोसी देश के लिए, अपने दोस्त जो खासकर जो सगा दोस्त होता है, सगा दोस्त देश जो है उसको बचाने के लिए ऐसा काम करते भी हैं। एग्जाम्पल दूँ, चाइना। चाइना ने कई बार किया पाकिस्तान को बचाने के लिए, पाकिस्तान के कई सारे जो आतंकवादी है उसको लेकर हम लोगों ने कई बार रेजोल्यूशन पास करने की कोशिश करी है कि भाई उसको यूएन डेजिग्नेटेड टेररिस्ट घोषित कर दिया जाए जो पाकिस्तान के अंदर हैं, लेकिन चाइना बीच में में आकर उसको रोक देता है। ठीक है, बात क्लियर हो गई। चलो आगे आते हैं। जैसे फिर चाइना के ऊपर ही एक और बात कहें तो अगर मान लो ताइवान वालों कोई मुद्दा उठता है, चाइना उसको रोक देता है। उसके बाद में अगर यूक्रेन वाला कोई मुद्दा उठता है तो रशिया उसको रोक देता है, क्योंकि रशिया भी इसका एक परमानेंट मेंबर है। बात क्लियर हुई ना? तो इस प्रकार से यहाँ पर वीटो पावर का इस्तेमाल कर रहा जाता है। अब यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की जिम्मेदारियाँ क्या हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या हैं, मैंने आपको पहले ही बता दिया है। इनका काम है दुनिया भर में शांति को बनाकर रखना, जो भी कंट्रीज़ के बीच में डिस्प्यूट हो रहे हैं उनको रिजॉल्व करना, है ना। लेकिन अभी के समय पर इनकी पावर बेकार सी हो गई है, क्योंकि इतने बड़े बड़े डिस्प्यूट हुए दुनिया भर में, अलग अलग देशों में डिस्प्यूट चल रहे हैं, उन सबको रिजॉल्व ये आज के समय पर बॉडी कर नहीं पा रही है। बात क्लियर हो गई। अब जैसे मैंने बोला था कि आर्टिकल के अगर अंदर देखें तो आर्टिकल में ये क्या बोलती हैं, जो हमारी परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव है ना यूएन के अंदर, ये क्या बोलती हैं कि यूएनएससी के अंदर बदलाव की ज़रूरत है। अच्छा, बदलाव की क्यों ज़रूरत है, मैं आपको समझाता हूँ। क्योंकि यूएनएससी के अंदर बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं आज के समय पर। दिक्कत क्या है, सबसे पहली बात यूएनएससी का जो रेलिवेंस है ना वो आज के समय पर खो रहा है। इसका जो बॉडी का इंपॉर्टेंस है वो ख़त्म होता जा रहा है। इसकी जो क्रेडिबिलिटी है, इसकी जो इमेज है वो यहाँ पर ख़त्म होती हुई जा रही है। इनफैक्ट जो हमारे एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर हैं एस जयशंकर साहब, वो ये बात बोल चुके हैं कि यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की जो लीडरशिप है वो काफ़ी हद तक नैरो हो चुकी है, बहुत ज़्यादा कम हो चुकी है। हमें यहाँ पर एक रिफ्रेश बटन की ज़रूरत है, यानी इस बॉडी के अंदर कुछ चेंजेस करने की ज़रूरत है। दूसरा यहाँ पर जो इशू है वो वो है लैक ऑफ मल्टीलेटरलिज्म, यानी कि यहाँ पर आप देखोगे कि बड़े बड़े इश्यूज हो जाते हैं और यहाँ पे जो कंट्रीज़ है ना उन कंट्रीज़ का सपोर्ट नहीं मिल पाता है। सीरियन वॉर क्राइसिस हुआ, कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक आया, देशों को सबको साथ में इकट्ठा होना हो जाना चाहिए था, बट यहाँ पर जो वो बहुपक्षीय है ना वो यहाँ पर देखने को मिला नहीं। लैक ऑफ मल्टीलेटरलिज्म की कमी, मतलब मल्टीलेटरलिज्म की ऑब्वियस सी बात है कमी यहाँ पर देखने को मिलती है, कंट्री साथ में आ नहीं पाती हैं यूएनएससी के अंदर में। तीसरी जो दिक्कत है वो है लेस रिप्रेजेंटेटिव। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको ध्यान से सुनना। हुआ क्या है, जब अगर हम लोग वर्ल्ड मैप को भी देखते हैं, इवन यहाँ पर चलो मैं वर्ल्ड मैप बनाने की कोशिश करता हूँ, ऐसे समझ लेते हैं। यहाँ पर आपको नॉर्थ अमेरिका देखने को मिलेगा, नीचे यहाँ पर आपको साउथ अमेरिका देखने को मिलेगा, इधर पूरा यूरोप हो गया, देन इधर यहाँ पर पूरा एशिया देखने को मिल जाएगा, इंडिया हो गया, चाइना हो गया, ये कुछ कंट्रीज़ हो गई। इधर यहाँ पर हमारा अफ्रीकन कॉन्टिनेंट हो गया, ठीक है ना, इधर पूरा का पूरा ये अफ्रीकन कॉन्टिनेंट हो गया। बात क्लियर हुई। अब ये बात समझो कि यूएनएससी के अंदर यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की बॉडी को देखोगे तो इसके अंदर जो परमानेंट मेंबर्स हैं वो सिर्फ ऊपर ऊपर के हैं, यानी नदर्न कंट्रीज़ के ही देखने को मिलेंगे। ठीक है, इधर से चाइना, रशिया, फ्रांस, उसके बाद में यहाँ पर अमेरिका, यूके, ये सारी ऊपर कंट्रीज़ के हैं। साउथ अमेरिका से, इस वाले कॉन्टिनेंट से कोई यहाँ पर यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर परमानेंट मेंबर नहीं है। उसके बाद में अफ्रीकन कॉन्टिनेंट बताओ, इतना बड़ा कॉन्टिनेंट कि इसके अंदर चौवन कंट्री हैं, 54 देशों का कॉन्टिनेंट है ये, तो इसका कोई रिप्रेजेंटेशन यूएनएससी के अंदर नहीं है। इंडिया यहाँ पर एक बहुत बड़ी कंट्री दुनिया में हो है, लेकिन उसके बावजूद यहाँ पर इंडिया का representation as a permanent member नहीं है। तो वही यहाँ पर बोला गया कि यूएनएससी के अंदर जो रिप्रेजेंटेटिव है ना, वो आज के समय पर काफ़ी कम देखने को मिलेंगे। इस रिप्रेजेंटेशन को बढ़ाने की ज़रूरत है और कंट्रीज़ को इसके अंदर परमानेंट मेंबर बनाने की ज़रूरत है। तो ये एक इसकी कमी है। फिर एक और कमी देखने को मिलती है, वीटो पावर का मिसयूज़ करना। मैंने बताया कि इन पांच परमानेंट मेंबर के पास में वीटो पावर है, अपने ही देशों को फ़ायदा पहुंचाने के लिए या अपने सगे दोस्तों को, यानी सगी जो कंट्रीज़ हैं उनको फ़ायदा पहुंचाने के लिए ये आपस में वीटो कर देते हैं। और इससे यहाँ पर आप कह सकते हो कहीं ना कहीं जो वीटो पावर है उसका मिसयूज़ होता हुआ भी नज़र आता है। वीटो पावर क्या होती है अभी मैंने जस्ट कुछ मिनटों पहले ही बताया है। बात क्लियर हो गई। तो ये था पूरा का पूरा हमारा पर्टिकुलर आर्टिकल जिसके अंदर सारी इन्फॉर्मेशन हमने डिस्कस करी है। तो आर्टिकल बस खाली इतना ही सही था, लेकिन इसके पीछे का ये जो रेलिवेंट इन्फॉर्मेशन है ये सबसे काम का है, आपको मेंस और प्रीलिम्स दोनों में ही हेल्प करेगा। एक और बात, अब जितनी भी इन्फॉर्मेशन मैं आपको नीचे दिखा रहा हूँ वो सब कहाँ पे मिलती है, वो सब आप इनको इन्फॉर्मेशन मिलेगी PDF के अंदर में। कैसे डाउनलोड करना है, PDF को डाउनलोड करना, PDF के साथ साथ एक ऐप को डाउनलोड कर लेना जिसका नाम है एडोब एक्रोबैट। उस ऐप का नाम है एडोब एक्रोबैट। और उस ऐप में जैसे आप PDF को ओपन करोगे ना, इस प्रकार से येलो कलर के छोटे-छोटे सिंबल्स आपको नजर आएंगे। इसमें से सारी इन्फॉर्मेशन आपको दिख जाएगी। जैसे मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ ना तो सारी इन्फॉर्मेशन निकल कर आती है, वैसे आपको PDF के अंदर दिखना स्टार्ट करेगी। और ये सब आप कॉपी पेस्ट वगैरह जो भी है कर सकते हो, नोट्स वगैरह बनाना चाहते हो तो नोट्स वगैरह भी बना सकते हो। नाउ आते हैं अगले आर्टिकल की तरफ। अगला आर्टिकल काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। इसको आप लोग GS paper number one art and culture से लिंक कर पाओगे। और क्वेश्चन भी बनते हैं, कई क्वेश्चन पहले भी बने हैं UPSC के अंदर, टेम्पल्स के बारे में डायरेक्टली क्वेश्चन भी पूछे गए हैं, मैं आपको वो भी थोड़ा सा आइडिया दे दूंगा उसके बारे में, डोंट वरी। आर्टिकल में क्या बोला जा रहा है, three more sites added to tentative list of UNESCO. तो हमारे पास में जो यूनेस्को बॉडी है ना, तो यूनेस्को के अंदर अभी क्या किया गया, तीन और अलग-अलग जो इंपॉर्टेंट साइट्स हैं इंडिया की उसको टेंटेटिव लिस्ट के अंदर डाला गया है। तो समझेंगे कि टेंटेटिव लिस्ट क्या होती है, इससे होगा क्या, जो ये तीन साइट्स हैं वो कौन-कौन सी हैं, तो इसको डिटेल से डिस्कस करेंगे। देखो, जो तीन साइट्स हैं जिनको अभी यूनेस्को की टेंटेटिव लिस्ट में डाला है, वो तीन साइट्स के नाम पहले ध्यान रखना। गुजरात का वडनगर टाउन नंबर वन, दूसरा यहाँ पर सन टेम्पल मोधेरा का नंबर टू, तीसरा यहाँ पर जो उनाकोटी है त्रिपुरा के अंदर, जो आपको पिक्चर दिख रहा है इधर, नंबर थ्री। ये तीन इंपॉर्टेंट हमारी साइट्स हैं जिनको अभी यूनाइटेड नेशन सॉरी यूनेस्को के अंदर जो हमारी टेंटेटिव लिस्ट है ना, उस टेंटेटिव लिस्ट के अंदर डाला गया है। बात क्लियर हो गई। और इन तीनों को जैसे हमने इस टी लिस्ट के अंदर डाला, इससे हुआ क्या कि इंडिया के पास में टोटल इस प्रकार के 52 साइट्स हो चुके हैं, बावन साइट्स हो चुके हैं जो कि यूनेस्को के टेंटेटिव लिस्ट के अंदर आज के समय में शामिल हैं। ठीक है, बात क्लियर हुई। अभी मैं आपको थोड़ा सा इसके बारे में बताता हूँ, फिर और एरियाज़ के बारे में बताऊँगा, जो इंपॉर्टेंस है वो समझाऊंगा। तो यूनेस्को क्या है? United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation, इसकी फुल फॉर्म है। टेंटेटिव लिस्ट क्या होती है ये भी समझेंगे, लेकिन पहले मैं आपको यूनेस्को, इसकी हेरिटेज साइट्स, ये सारी चीज़ें जो बेसिक बैकग्राउंड है वो समझा रहा हूँ। इसको बहुत ध्यान से सुनते हुए चलना, क्वेश्चन यहाँ से बनते रहते हैं। तो यूनेस्को को बनाया गया था 1945 में, ताकि जो भी देखो जो भी इंपॉर्टेंट हमारे हेरिटेजेस हैं, जो भी हमारी विरासतें हैं, धरोहर हैं, उनको एक प्रोटेक्शन दी जा सके, दुनिया भर में जाना जाए। और इसकी जो मेन बिल्डिंग है वो यहाँ पर यूनेस्को आखिरकार कहाँ पे लोकेटेड है, तो ये बेसिकली फ्रांस के अंदर पेरिस में लोकेटेड आपको देखने को मिल जाता है। बात क्लियर हुई, पेरिस फ्रांस के अंदर ये लोकेटेड है। फिर उसके बाद में यूनेस्को के अपने आप में ही कुछ इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव हैं। यूनेस्को काफ़ी सारे प्रोग्राम्स चलाता है, ध्यान रखना, डायरेक्टली सवाल बनते हैं कि ये रिपोर्ट कौन पब्लिश करता है, ये प्रोग्राम कौन चलाता है, ऐसे सवाल कई बार बने हुए हैं। तो यूनेस्को के अपने आप में कौन कौन से प्रोग्राम हैं? Man and biosphere programme, world heritage programme, global geo park network, network of creative cities, atlas of world language in danger. तो ये कुछ प्रोग्राम्स जो कि यूनेस्को की साइट से चलाए जाते हैं। यूनेस्को एक टेंटेटिव लिस्ट को भी मेंटेन करता है, टेंटेटिव लिस्ट जिसकी बात हम अभी आर्टिकल में कर रहे हैं। तो टेंटेटिव लिस्ट क्या होती है, अब थोड़ा सा यहाँ पर इसको डिटेल से समझने की कोशिश करेंगे। देखो, होता यहाँ पर यह है कि यूनेस्को के अंदर एक पूरा रूल एंड रेगुलेशन है, सारे जो नियम हैं, जो कानून हैं, उनके हिसाब से बात करें तो मान लो हमें क्या करना है कि एक पर्टिकुलर साइट है, जैसे अभी मैंने बात करी सन टेम्पल की जो मोधेरा के अंदर में है, ठीक है। तो मोधेरा वाला जो सन टेम्पल है इसको वर्ल्ड हेरिटेज साइट लिस्ट में डालना है, यानी कि दुनिया भर में जो भी इंपॉर्टेंट विरासत है ना, उस वाली लिस्ट के अंदर अगर डालना है इसको, तो क्या करना पड़ेगा, पहले इसको टेंटेटिव लिस्ट के अंदर डालना पड़ेगा। हमारे पास में कोई भी इंपॉर्टेंट मॉन्यूमेंट है, कोई भी हमारे पास में स्थल है, कोई भी यहाँ पर मॉन्यूमेंट के साथ साथ कोई भी साइट है, तो उसको एक साल तक टेंटेटिव लिस्ट के अंदर डाला रहना पड़ता है। एक साल तक टेंटेटिव लिस्ट के अंदर अगर वो रहेगा, फिर उसके बाद जाकर उसका नॉमिनेशन होगा, फाइनल जो फाइल है उसकी वो तैयार की जाएगी, और जैसी नॉमिनेशन हो जाएगा देन उसके बाद इसको वर्ल्ड हेरिटेज साइट जो सेंटर है वहाँ पर भेजा जाएगा, ठीक है ना। तो आज के समय पर आपने सुना होगा जो वर्ल्ड हेरिटेज साइट है वो ऐसे नहीं बन जाती हैं, उसके पीछे का पूरा प्रोसेस होता है। तो इस प्रकार से जो टेंटेटिव लिस्ट है ना, इसके अंदर टोटल मैंने आपको बताया कितने, लगभग 53 के आसपास, सॉरी 52 के आसपास इंपॉर्टेंट साइट्स हैं इंडिया की, ठीक है ना। तो पहले यहाँ पर एक साल तक वो इस लिस्ट के अंदर रहेंगी, और जैसे ये हो जाएगा तो इसका एक फाइनल फाइल तैयार की जाएगी, नॉमिनेशन जैसे इसका कंप्लीट हो जाएगा तो इसको वर्ल्ड हेरिटेज साइट सेंटर में भेजा जाएगा, ठीक है ना। तो बात क्लियर हो गई।
आगे आते हैं अब अब थोड़ा सा हम लोग डिस्कस कर लेते हैं वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स के बारे में भी। तो यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स क्या होती हैं, क्योंकि ये भी आने वाले समय पर वर्ल्ड हेरिटेज साइट बनेगी, तो होती क्या है वर्ल्ड हेरिटेज साइट, समझते हैं। वर्ल्ड हेरिटेज साइट यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट, एक ऐसी प्लेस, एक ऐसा स्थल देखने को मिलेगा जो कि यूनेस्को लिस्ट के अंदर आ जाता है। ये क्यों आता है? क्योंकि अपने खुद का, क्योंकि वो उस स्थल को हम क्यों डालते हैं इसके अंदर में, क्योंकि उसका अपना खुद का एक स्पेशल कल्चर है, उसका यहाँ पर एक फिजिकल सिग्निफिकेंस है, उसका एक ऐतिहासिक पूरा का पूरा इंपॉर्टेंस देखने को मिलता है। ठीक है, जो ये वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स की लिस्ट होती है ना, ये कौन मेंटेन करता है? इसको मेंटेन किया जाता है इंटरनेशनल वर्ल्ड हेरिटेज प्रोग्राम के थ्रू, और ये प्रोग्राम भी यूनेस्को ही चलाता है, ध्यान रखना। ठीक है, अब होता यहाँ पर यह है कि ये जो साइट्स हैं, इन साइट्स में आज के समय पर पूरे दुनिया भर से इंपॉर्टेंट जो वर्ल्ड हेरिटेज साइट है अलग अलग देशों के अंदर, उसको इन लिस्ट के अंदर डाला जाता है। तो करीबन 167 कंट्रीज़ की लगभग 1100 के आसपास जो साइट्स हैं ना, वो यूनेस्को लिस्ट के अंदर में आती हैं। ठीक है, ध्यान रखना। इसमें भारत की कितनी साइट्स हैं, तो इंडिया की लगभग यहाँ पर आप कह सकते हो, वैसे तो भारत के अंदर टोटल 3691, कितने 3691 मॉन्यूमेंट्स हैं भारत के अंदर में, 3691 मॉन्यूमेंट्स और साथ ही साथ में इंपॉर्टेंट साइट्स हैं, जिसमें से जो 40 हैं वो यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में आती हैं। तो 40 हमारी जो है ना वो यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट है, ध्यान रखना, जिसमें ताजमहल, अजंता केव, एलोरा केव, ये सारी की सारी वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स देखने को मिलती हैं। उसके बाद में कुछ नेचुरल साइट्स भी हैं, जैसे यहाँ पर जो काजीरंगा नेशनल पार्क है आसाम के अंदर, जहाँ पर एक सींग वाला गैंडा सबसे ज़्यादा पाया जाता है, ये साइट्स भी आपको, ये भी वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स में देखने को मिलेगी, मतलब एक नेचुरल साइट की कैटेगरी में। फिर उसके बाद में आप देखोगे जो ये 40 वर्ल्ड हेरिटेज साइट है ना, इसमें जो हड़प्पन सिटी है धोलावीरा की, वो बेसिकली 40वीं थी, जिसको यहाँ पे वर्ल्ड हेरिटेज साइट का टैग दिया गया था। और 40वीं से पहले यानी 39वीं कौन सी थी, तो वो रमप्पा टेम्पल है तेलंगाना के अंदर में, जिसको वर्ल्ड हेरिटेज साइट का टैग मिला है। बात क्लियर हुई। फिर उसके बाद में मैंने आपको थोड़ा हेरिटेज साइट्स के बारे में बताया, एक चीज़ और यहाँ पे बतानी थी, हाँ, कि अब यहाँ पर आप देखो, मैंने बताया कि इंडिया के अंदर कितने सारे मॉन्यूमेंट्स हैं, इसमें से यहाँ पर जो 40 हैं वो यहाँ पर वर्ल्ड हेरिटेज साइट का उनको टैग मिल चुका है। इससे होगा क्या, उससे उस एरिया को और ज़्यादा प्रोटेक्शन मिलेगी, दुनिया भर में उस एरिया की चर्चा की जाएगी, उस मॉन्यूमेंट की चर्चा की जाएगी। क्वेश्चन ये होगा कि सर ये वर्ल्ड हेरिटेज साइट दिया जाता है, क्या लिया भी जा सकता है, मतलब कि जो ये टैग मिल गया क्या छीना भी जा सकता है? हाँ, ये टैग वापस से लिया जा सकता है, यानी उस लिस्ट से उस मॉन्यूमेंट को हटाया भी जा सकता है। ऐसा किसी के साथ हुआ है? हाँ हुआ है। साल 2021 में आपको याद होगा लिवरपूल, लिवरपूल बेसिकली यहाँ पर यूके की ही एक मैरीटाइम मर्सेंटाइल सिटी है, तो यूके का ही यहाँ पर एक शहर है लिवरपूल, उसको वर्ल्ड हेरिटेज साइट से डिलीट कर दिया गया था, इस लिस्ट से हटा दिया गया था। क्यों? क्योंकि वहाँ पर सही से प्रोटेक्शन कोई प्रोवाइड नहीं करवा रहा था, वहाँ पे सारी चीज़ें बर्बाद होती जा रही थी, उसकी जो वैल्यू है वो ख़त्म होती जा रही थी।
ऐसी 2007 में यूनेस्को ने जो अरेबियन ऑरिक्स सेंचुरी है ओमान के अंदर में, इसको लिस्ट से हटा दिया था, क्योंकि वहाँ पर क्योंकि सेंचुरी है तो वहाँ पे काफ़ी सारे जानवर पाए जाते हैं, लेकिन हंटिंग वगैरह बहुत बढ़ रही थी, इस वजह से यहाँ पर उसको हटा दिया गया। ऐसी एल्बे वैली जो ड्रेसडेन जर्मनी के अंदर है, इसको 2009 में हटा दिया गया था क्योंकि वहाँ पर कंस्ट्रक्शन बहुत ज़्यादा बढ़ गया था, ठीक है ना। तो ये बात ध्यान में रखना कि जब ये टैग मिलता है तो इसको उस लिस्ट से हटाया भी जा सकता है, यूनेस्को उसको लिस्ट से हटा भी सकता है। बात क्लियर हो गई। और अभी इसी साल की एक और इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये भी ध्यान रखना, पिछली न्यूज़ भी कनेक्ट हो जाएगी इसी के साथ में। होता यह है कि साल 2022 में जो हमारे यूनियन मिनिस्टर ऑफ कल्चर है ना, इन्होंने जो होयसला टेम्पल हैं इनको यहाँ पे वर्ल्ड हेरिटेज साइट में आगे ऐड करने के लिए बात की है। तो 2022-23 के अंदर यहाँ पर वर्ल्ड हेरिटेज साइट के अंदर होयसलास टेम्पल को भी ऐड किया जाएगा। बात क्लियर हो गई। तो ये यहाँ पर सारा का सारा डेटा देखने को मिलेगा। अब थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन और लेते हैं कि जो सन टेम्पल है इसको अभी यहाँ पर टेंटेटिव लिस्ट के अंदर रखा गया है, एक साल तक ये रहेगी, उसके बाद में आगे वर्ल्ड हेरिटेज सेंटर में ये जाएगा नॉमिनेशन के बाद में, ठीक है। तो सन टेम्पल मोधेरा का, जो कि सन गॉड को, सूर्य देवता को यहाँ पर डेडिकेट करा गया है, ये बात क्लियर हुई। दूसरा यहाँ पर वादनगर एक म्यूनिसिपल, एक म्यूनिसिपैलिटी आपको देखने को मिलेगा, कहाँ पर, गुजरात के मेहसाणा डिस्ट्रिक्ट के अंदर में, ठीक है ना। एक मल्टी लेयर्ड हिस्टोरिक टाउन है, ऐतिहासिक टाउन देखने को मिलेगा। इसकी जो इतिहास है वो बहुत पुराना है, एट्थ सेंचुरी का पुराना यहाँ पर इतिहास देखने को मिलता है। बहुत पुरानी पुरानी जो बिल्डिंग्स है वो अभी भी यहाँ पर नज़र आती हैं, तो इस वजह से यहाँ पर इसको टेंटेटिव लिस्ट के अंदर ऐड किया गया है। फिर उनाकोटी, उनाकोटी बेसिकली यहाँ पर एक बहुत ज़्यादा पवित्र जगह मानी जाती है, जो कि शिव जी के पूजा स्थल से यहाँ पर आप कह सकते हो कि लिंक करते हैं हम लोग, उससे एसोसिएट करते हैं। ये जो साइट है यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट एक मैसिव गैलरी सी देखने को मिलती है। इस प्रकार से आपको यहाँ पर अलग-अलग जो पिक्चर्स है वो नज़र आती हैं, ठीक है ना, ये आप लोग देख पा रहे होंगे, ठीक है। तो ये तीनों के बारे में ध्यान में रखना। इसमें से जो सबसे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो है यहाँ पर सन टेम्पल। सन टेम्पल मोधेरा का ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। तो चलो मैं आपको थोड़ा सा सन टेम्पल के बारे में बता देता हूँ, सवाल बन सकते हैं। सन टेम्पल बेसिकली एक हिंदू टेम्पल है जो कि सूर्य देवता को डेडिकेट करा गया है, मैंने आपको बताया। ये कहाँ पे स्थित है? गुजरात के अंदर मेहसाणा डिस्ट्रिक्ट में जो मोधेरा गांव है वहाँ पर स्थित देखने को मिलेगा। ये कहाँ पे सिचुएटेड है? जो पुष्पवती नदी है उसके किनारे ही यहाँ पर ये स्थित है। इस टेम्पल को बनाया गया था लगभग one two sorry one zero two six से लेकर जो one zero two seven B C है, इसके बाद यहाँ पर इसको बनाया गया था। लगभग यहाँ पर आप कह सकते हो उस समय शासन चल रहा था सोलंकी डायनेस्टी का। सोलंकी डायनेस्टी का जो भीमवन है उनका शासन चल रहा था, उस समय पर इस टेम्पल को बनाया गया, ठीक है। इस टेम्पल को आज के समय पर एक प्रोटेक्टेड मॉन्यूमेंट घोषित कर दिया गया है, इसको सुरक्षा दी जा रही है और सुरक्षा कौन दे रहा है? Archaeological survey of India. ये जो टेम्पल है इसके अंदर अलग अलग कंपोनेंट्स देखने को मिलेंगे, यानी कि यहाँ पर आप देखोगे गुदा मंडप हो गया, श्राइन हॉल हो गया जहाँ पे पूजा वगैरह करते हैं, फिर उसके बाद में सभा मंडप हो गया, असेंबली हॉल, फिर यहाँ पर कुंड हो गया, रिजर्वायर। यानी ये तीन कंपोनेंट्स हैं। तीन कंपोनेंट्स में गुदा मंडप यानी एक श्राइन हॉल, सभा मंडप यानी असेंबली हॉल, फिर उसके बाद में कुंडा कुंड यानी रिजर्वायर। ये तीन चीज़ें, तीन इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स हैं इस सन टेम्पल के।
क्लियर हो गई इन्फॉर्मेशन। अब देखो सवाल बन सकता है, एक लेटेस्ट सवाल मैं आपको दिखाता हूँ साल 2021 का, यानी पिछले साल ही ये प्रश्न पूछा गया था। सवाल क्या था? विद रेफरेंस टू चौंसठ योगिनी टेम्पल, जो चौंसठ योगिनी टेम्पल है ये सिचुएटेड है मोरेना के अंदर में, तो इसके रेफरेंस में कौन सा स्टेटमेंट सही है ये आपसे पूछा गया था। यहाँ पर चार स्टेटमेंट दिए गए। पहला स्टेटमेंट, ये एक सर्कुलर, एक गोल टेम्पल, ये गोल मंदिर है जिसको बनाया गया था कच्चा पगदा डायनेस्टी के अंदर में। फिर उसके बाद में दूसरा स्टेटमेंट बोलता है ये एक सर्कुलर टेम्पल है, मतलब ये एक लौता गोल टेम्पल है जो कि भारत के अंदर स्थित है। तीसरा यहाँ पर स्टेटमेंट बोलता है कि इसका मकसद है, यहाँ पर इस टेम्पल को बनाने का मकसद यहाँ पर यह था कि जो वैष्णवा कल्ट है इसको यहाँ पे प्रमोट किया जा सके इस रीजन में। चौथा स्टेटमेंट बोलता है यहाँ पर कि इस डिज़ाइन, यहाँ पे ये जो गोल सा डिज़ाइन है ना, ये डिज़ाइन कहीं ना कहीं इंस्पिरेशन बना इंडियन पार्लियामेंट बिल्डिंग का, यानी भारत की जो पार्लियामेंट है, नई वाली पार्लियामेंट नहीं, जो यहाँ पर पार्लियामेंट है उसका मतलब एक तरीके से इंस्पिरेशन बना, तो ऐसा यहाँ पर ये बोला जा रहा है। तो बताओ यहाँ पर ये कौन सी बात सही है इस टेम्पल को लेकर? तो इसका करेक्ट आंसर आपको क्या देखने को मिलेगा? इसका करेक्ट आंसर है आंसर नंबर वन एंड फोर। ठीक है, नीचे ऑप्शन दिए गए हैं, तो इन स्टेटमेंट्स में से आपको स्टेटमेंट चूज़ करने थे। तो वन एंड फोर यानी कि बिल्कुल एक सर्कुलर टेम्पल है जिसको यहाँ पर इस डायनेस्टी के शासन के समय पर बनाया गया था। चौथा यहाँ पर कि हाँ बिल्कुल इसी बिल्डिंग से जो इंडियन पार्लियामेंट बिल्डिंग है उसकी इंस्पिरेशन ली गई थी और इसी के बेसिस पर इंडियन पार्लियामेंट बिल्डिंग को बनाया गया था। तो answer number one and four correct हो जाएगा। ठीक है, तो 2021 में इस प्रकार से सवाल पूछ लिया गया था। क्लियर हो गई बात। चलो नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं। इसी के नीचे एक और आर्टिकल आपको ये देखने को मिलेगा, इसको आप लोग GS paper number three defence and security से रिलेट कर सकते हो। आज के आर्टिकल थोड़े से मतलब कम है लेकिन बहुत गहराई से पढ़ने ज़रूरी हैं क्योंकि कहीं ना कहीं सवाल बनने के चांसेस हैं। तो आर्टिकल पढ़ो तो काफ़ी डिटेल से पढ़ो, ऐसा ना हो कि यहाँ पर बस खाली निपटाने के ऊपर कोशिश रहे कि जल्दी जल्दी यहाँ पर निपटा दिया, ऐसा कुछ ना हो। बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन के साथ में कवर करने की कोशिश किया करो क्योंकि क्वांटिटी से ज़्यादा क्वालिटी मैटर करती है। न्यूज़पेपर के अंदर ऐसा नहीं है कि आपको पंद्रह आर्टिकल पढ़ने हैं, सब Editorial कवर करना है, सब कुछ कवर करना है, ऐसा नहीं होता है। काम की चीज़ पढ़नी होती है। तो हर रोज़ यहाँ पे न्यूज़पेपर से सात आठ आर्टिकल निकल कर आ रहे हैं, बहुत है। आपको एग्जाम के लिए वो तैयार कर रहे हैं जहाँ से सवाल बनने हैं डायरेक्ट, ठीक है ना। फालतू की चीज़ों को कवर करने की कोशिश ना किया करो। चलो आर्टिकल पर आते हैं। अब ये आर्टिकल क्या बात करता है, navy takes delivery of submarine Vagir to be commissioned in January. अब मतलब क्या है समझते हैं। देखो यहाँ पर हमारे पास में एक और सबमरीन रेडी हो गई है, स्कॉर्पियन क्लास की सबमरीन, जिसको हम लोग कन्वेंशनल सबमरीन भी बोलते हैं। क्या होती है कन्वेंशनल सबमरीन, क्या होती है न्यूक्लियर पावर सबमरीन, वो भी बात आपको आज क्लियर हो जाएगी। तो अभी हमारे पास में पांचवी सबमरीन आ चुकी है जिसका नाम है वगीर। क्या नाम है? वगीर, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे।
तो ये जो सबमरीन है इसको डिलीवर कर दिया गया है हमारी नेवी को और ये बनाई गई है Mazagon dock ship builders limited के थ्रू। तो अब क्या हुआ, ये जो शिप है ये बिल्कुल तैयार है, अब यहाँ पर ये सर्विस में आ जाएगी, यानी अगले ही महीने जनवरी से हमारी जो नेवी है ना वो इस पनडुब्बी का इस्तेमाल करना स्टार्ट करेगी। ठीक है, अब देखो यहाँ पर ये बहुत ज़्यादा अच्छी बात है, एक प्राउड की बात है कि हमारे पास में एक और सबमरीन रेडी हो चुकी है। और उससे भी प्राउड की बात यह है कि हमने क्या किया कि लगभग पिछले 24 महीनों के अंदर अंदर तीन नई नई सबमरीन्स को अपनी नेवी में ऐड कर लिया है। इससे अच्छी क्या बात है, तीन नई सबमरीन हमारे पास में आ चुकी हैं पिछले 24 महीनों के अंदर। और जो ये वागिर की अभी हमने टेस्टिंग करी है, पूरा ट्रायल किया है, इसमें सारे ट्रायल कंप्लीट कर लिए हैं, हथियारों के, वेपन के, सेंसर ट्रायल, सारे ट्रायल कंप्लीट कर लिए हैं, सारे सक्सेसफुल हो चुके हैं। ये बहुत अच्छी बात यहाँ पर देखने को मिलती है। बात क्लियर हुई। अच्छा, ये जो वगीर सबमरीन बनाई गई है ये किसी प्रोजेक्ट वगैरह के अंडर बनाई गई है क्या? हाँ, एक प्रोजेक्ट का नाम ध्यान रखना जिसका नाम है प्रोजेक्ट 75, ठीक है ना। ये जो प्रोजेक्ट 75 है इसके अंदर जो फ्रांस है, फ्रांस की हमने मदद ली है। साल 2005 में ये डील करी गई थी 3.75 बिलियन डॉलर्स की। फ्रांस की टेक्नोलॉजी का हम लोग यहाँ पर इस्तेमाल कर रहे हैं, ठीक है ना। इस पर्टिकुलर P75 के अंदर में हमारा टारगेट है छः अलग अलग स्कॉर्पियन क्लास सबमरीन को बनाना। जो कन्वेंशनल सबमरीन होती है ना, क्या होती हैं अभी मैं आपको बताऊंगा। ये सबमरीन्स बनाने का हमारा टारगेट था जो कि अभी हम पूरा कर रहे हैं, जिसमें से पांचवी है कौन सी, ये जो वगीर है ना जिसके बारे में हम पढ़ रहे हैं, ये पांचवी है। अभी मैंने आपको इसके बारे में बताया ही था। देखो ये फिफ्थ स्कॉर्पियन क्लास सबमरीन है। इससे पहले वन टू थ्री फोर तैयार हैं क्या? हाँ, मैं आपको उसके बारे में भी थोड़ी सी बता देता हूँ। जो इस पर्टिकुलर पी फाइव प्रोजेक्ट के अंदर में छः सबमरीन तैयार करनी थी, इसमें से जो पहली सबमरीन है I N S Kalvari, वो ऑलरेडी कमीशन कर दी गई है दिसंबर 2017 में। फिर I N S Khanderi दूसरी है, फिर I N S Karanj आपको देखने को मिलेगी। I N S Khanderi 2019 में यहाँ पर तैयार कर ली गई थी, I N S Karanj 2021 में, फिर I N S Vela 2021 में। ये तो हो गई आपकी चार। पांचवी कौन सी हो गई जिसके बारे में पढ़ रहे हैं, I N S Vagir. और छठी कौन सी हो गई जो सिक्स और लार्जेस्ट है और लास्ट वाली है वो है I N S Vagsheer, ठीक है ना। तो ध्यान रखना I N S Kalvari, Khanderi, Karanj, Vela, उसके बाद में वगीर और वगशीर, ये टोटल छः सबमरीन से छः पनडुब्बियाँ हैं जिसको हम लोगों ने पी सेवेंटी फाइव प्रोजेक्ट के अंदर में तैयार किया है, ठीक है। और इसी के साथ में ये छः सबमरीन तैयार होने के साथ में क्या हुआ है, हमारी नेवी के पास में आज के समय में टोटल पंद्रह तो कन्वेंशनल सबमरीन्स हैं और एक हमारे पास में न्यूक्लियर पावर सबमरीन है, ठीक है ना, I N S Arihant, ठीक है। एक न्यूक्लियर पावर वाली सबमरीन है और पंद्रह कन्वेंशनल सबमरीन है। न्यूक्लियर पावर सबमरीन इतनी कम क्यों है? क्योंकि इसको बनाना बहुत मुश्किल है, ठीक है ना। तो भी मैं आपको चलो थोड़ा डिफरेंस बता देता हूँ कि कन्वेंशनल और न्यूक्लियर पावर सबमरीन में डिफरेंस क्या होता है। जब आप इंडियन सबमरीन्स को देखते हो ना, तो हमने काफ़ी सारी सबमरीन्स को अलग अलग देशों की टेक्नोलॉजी से बनाया है। जैसे कलवरी क्लास की जो सबमरीन है वो फ्रांस की है, I N S Sindhu कोश जो है ये बेसिकली रशिया की किलो क्लास सबमरीन है जिसमें सिंधु कोश की सारी हैं। फिर उसके बाद में जर्मनी की टाइप की जो जर्मनी की टेक्नोलॉजी की सबमरीन है, शिशुमार क्लास की सबमरीन्स आपको देखने को मिलती हैं। तो अलग अलग देशों के सपोर्ट से हमने अलग अलग सबमरीन्स को डेवलप किया हुआ है।
अब सबमरीन के प्रकार की बात करते हैं। दो प्रकार होते हैं सबमरीन के, एक होती है डीजल पावर जिसको हम लोग स्कॉर्पियन क्लास या फिर कन्वेंशनल सबमरीन बोलते हैं, और दूसरी होती है न्यूक्लियर पावर। कन्वेंशनल टोटल हमारे पास में पंद्रह है और जो न्यूक्लियर वाली सबमरीन है वो हमारे पास में अभी के समय पर एक है। बात क्लियर हो गई। तो डीजल पावर सबमरीन यानी कन्वेंशनल सबमरीन में क्या होता है, ये जो पनडुब्बियाँ होती हैं, पनडुब्बी सबमरीन क्या होती है, पनडुब्बी जो कि पानी के अंदर चलती है, सबको पता है। होता यहाँ पर यह है कि जो डीजल वाली सबमरीन होती है ना, इसको बार बार पानी से निकलना पड़ता है, यानी कि हर सप्ताह में एक बार ऊपर आना पड़ता है, एक बार ऊपर आके सांस लेके वापस नहीं जाना पड़ता है, आप ऐसा कह सकते हो, ठीक है ना, क्योंकि यहाँ पर एनर्जी जनरेट करनी पड़ती है, ठीक है, क्योंकि पानी के अंदर यहाँ पर डीजल से वो एनर्जी जनरेट नहीं हो पाती है, तो इस वजह से इसको सतह के ऊपर आना पड़ता है, यानी पानी के ऊपर आना पड़ता है हर हफ्ता में एक बार। और इसको रन करना काफ़ी सस्ता है, आराम से यहाँ पर सब कुछ काम मेंटेन हो जाता है। लेकिन जो न्यूक्लियर पावर सबमरीन होती है ना, ये महीनों महीनों तक पानी के अंदर रह सकती है। तो अब आपसे एक सवाल पूछा जाए कि सर दो सबमरीन हैं जो कि हर सप्ताह में एक दो बार ऊपर आनी पड़ती है, उसकी उसकी मजबूरी ऊपर आना ही पड़ेगा, और एक सबमरीन जो महीनों तक अंदर है, पानी के अंदर रह सकती है, बताओ कौन सी बेहतर है? ऑब्वियसली यहाँ पर जो महीनों तक पानी के अंदर है वो ज़्यादा बेहतर रहने वाली है, तो वो बेसिकली न्यूक्लियर पावर सबमरीन कहलाती है। तो ये कंप्लीटली सबमर्ज रह सकती है बहुत समय तक, ऐसा यहाँ पर बोला गया। थोड़ा सा ज़्यादा खर्चा आता है क्योंकि इसमें पूरी न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी का हमें इस्तेमाल करना पड़ता है, तो थोड़ा सा ज़्यादा यहाँ पर एक्सपेंसिवनेस यहाँ पर देखने को मिलता है इस पर्टिकुलर सबमरीन के अंदर में। तो एक छोटा सा यहाँ पर बस खाली डिफरेंस ध्यान रखना कि जो कन्वेंशनल सबमरीन होती है उनको ऊपर आना पड़ता है बार बार, लेकिन न्यूक्लियर पावर सबमरीन लंबे समय तक पानी के अंदर रहकर अपना काम कर सकती है। ठीक है, क्लियर हो गया। प्रोजेक्ट 75 क्या है इसके बारे में लिख लेना, छः सबमरीन्स के नाम दिए हैं वो यहाँ पर इसके बारे में याद रखना। चलो आगे आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। नव आते हैं Editorial Discussion पर। अब कुछ इंपॉर्टेंट एडिटोरियल्स को डिस्कस करेंगे। आज ज़्यादा इंपॉर्टेंट एडिटोरियल हैं, जैसे आपको ये वाला देखने को मिलेगा एक article election commission of India के बारे में, इसकी ऑटोनॉमी के बारे में चर्चा करता है। यानी कि देखो हमारे पास में लेजिस्लेटिव, एग्जीक्यूटिव, जुडिशरी तो है ही, इसके बाद में एक चौथा पिलर भी होना चाहिए। उस चौथा पिलर के बारे में यहाँ पर राइटर मेंशन करते हैं, डिस्कस करेंगे उसके इंपॉर्टेंस के बारे में, कुछ रेलिवेंट टॉपिक्स हैं। फिर उसके बाद एक आर्टिकल एक हम लोग डिस्कस करेंगे Editorial बायोडाइवर्सिटी से संबंधित। तो कुछ इंपॉर्टेंट एडिटोरियल्स आपको पता होगा। Editorial Discussion से पहले हम लोग हमेशा एक मेंस का क्वेश्चन लेते हैं, तो आज का मेंस का क्वेश्चन क्या है पहले उसको देखेंगे। तो क्वेश्चन है, discuss the major factor responsible for the loss of biodiversity in India. जो बायोडाइवर्सिटी है, जो भी हमारे अलग अलग प्लांट्स हैं और साथ ही साथ में जानवरों की अलग अलग प्रजातियां हैं जो ये लगातार ख़त्म होते जा रही हैं, तो इसके पीछे यहाँ पर क्या क्या जिम्मेदार है, क्या क्या इंपॉर्टेंट फैक्टर्स है वो आपको बताना है। दूसरा यहाँ पर इसके बाद ही दूसरा पार्ट है इस क्वेश्चन का, सजेस्ट करो कि कैसे जो इंडिया है वो इफेक्टिवली बायोडाइवर्सिटी को एक प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवा सकता है, या फिर इस बायोडाइवर्सिटी की सुरक्षा करने के लिए जो पॉलिसीज़ हैं हम कैसे यहाँ पर उसको लेकर आ सकते हैं, उसको लागू कर सकते हैं। तो ये ध्यान रखना। हिंदी में भी पढ़ देता हूँ। भारत में जैव विविधता के ह्रास के लिए जो उत्तरदायी प्रमुख कारकों की चर्चा कीजिए और सुझाव दें कि भारत जैव विविधता संरक्षण नीतियों को प्रभावी ढंग से कैसे लागू कर सकता है। तो हिंदी इंग्लिश दोनों में आपको यहाँ पर प्रश्न दे दिया गया है, आप लोग यहाँ पर अपनी साइड से अटेम्प्ट करने की कोशिश करना। और इस प्रश्न को लिखने के बाद में, इसका आंसर लिखने के बाद में कहाँ पर सबमिट करना है, टेलीग्राम पर जाना, सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav education mains answer writing, full form लिखनी है, आपको वो चैनल मिल जाएगा। लगभग चालीस नहीं इकतालीस हज़ार जो लोग हैं वो वहाँ पर जुड़ चुके हैं, आप भी जाकर जुड़िए और अपने आंसर्स को सबमिट करिए। एक छोटा सा काम और ये करना है कि जब भी आप आंसर्स को सबमिट करोगे और सबमिट करने के साथ साथ एटलीस्ट सभी लोग को दो दो आंसर्स रिव्यू करने हैं। जब आप सभी लोग दो दो आंसर्स को रिव्यू करोगे ना, एक दूसरे के आंसर्स को चेक करोगे, तो इससे ढेर सारे फ़ायदे होंगे। सबसे पहले तो आपको फ़ायदा होगा कि आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मिल पाएंगे जो कि आपने नहीं लिखे थे या आपके दिमाग में नहीं आए, तो आप उसको अपने नोट्स में इंक्लूड कर पाओगे। इससे आपकी थिंकिंग कैपेबिलिटी एक्सपैंड होगी। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर यह है, सामने वाले के आंसर में अगर कोई मिस्टेक होती है तो उस चीज़ को वहाँ पे बता पाओगे, सामने वाले को एंकरेज भी कर सकोगे उस चीज़ को लेकर। क्लियर हो गया? तो ये यहाँ पे आपको आंसर ज़रूर से लिखना है। अब एक बात और कि सर आपने क्वेश्चन तो दे दिया, अपने आप से कैसे लिखेंगे हम, कोई मतलब कंटेंट वगैरह प्रोवाइड करवाओगे क्या? हाँ बिल्कुल, अभी मैं आपके साथ में एक Editorial डिस्कस करूँगा। वो जो Editorial है उसको बहुत अच्छे से सुनना है, फिर उसी के बेसिस पर अपना ये आंसर लिखना है, क्योंकि जब तक आपके पास में कंटेंट नहीं होगा तब तक आप कोई प्रश्न लिख ही नहीं सकते हो, उसका आंसर लिख ही नहीं सकते हो, ये सिंपल सी बात है। तो अभी मैं आपको इसके बारे में डिटेल से वो Editorial समझाने वाला हूँ, बस खाली ध्यान से सुनते हुए चलना। तो ये पर्टिकुलर Editorial आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, ये हमारे टेक्स्ट एंड कॉन्टेक्स्ट पर है। अब इसको हम दो रेफरेंस में डिस्कस करेंगे, एक तो बायोडाइवर्सिटी के बारे में चर्चा करेंगे और दूसरा यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ कि अभी रिसेंटली जो हमारा एक अग्रीमेंट हुआ है ना, कुनमिंग मॉन्ट्रियल एग्रीमेंट, जिसके बारे में कल बताया था, उसके कुछ प्रोविजंस है वो हम डिस्कस करेंगे। तो बायोडाइवर्सिटी फ्रेमवर्क के बारे में चर्चा करने वाले, बस खाली ध्यान से चीज़ों को आपने सुनना है और नीचे मैं जो भी इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड करवा रहा हूँ उस चीज़ के ऊपर थोड़ा ध्यान से फोकस करना, ठीक है ना। चलो बात करते हैं। देखो भारत जो है ना एक मेगा डाइवर्स नेशन है, यानी कि भारत के अंदर आपको बहुत सारी दुनिया भर की जो प्लांट्स हैं और साथ ही साथ में जानवर हैं उनकी अलग अलग प्रजातियां पाई जाती हैं, ये आपको पता है, ठीक है। तो लगभग दुनिया भर की जितनी भी स्पीशीज़ हैं उसकी टेन परसेंट स्पीशीज़ आपको इंडिया में देखने को मिलेंगी। फिर उसके बाद में आप देखोगे इंडिया के अंदर में जो कल्चरल हेरिटेज है ये बहुत समय पुराना है, बहुत लंबा पुराना आपको हेरिटेज देखने को मिलेगा। इंडिया की जो बायोडाइवर्सिटी है वो आज के समय में एक बड़े लेवल पर जा रही है, यानी कि अलग अलग प्लांट्स और एनिमल्स की स्पीशीज़ यहाँ पर पाई जाती हैं। लेकिन चलो ये बड़े लेवल पर है, हमारी बायोडाइवर्सिटी बहुत बड़ी है, ठीक है। उसके अलावा जो एक और चीज़ लगातार इंडिया में बढ़ रही है वो है वहाँ की पॉपुलेशन। हमारी जनसंख्या लगातार इंक्रीज़ हो रही है। साथ ही साथ में जो क्लाइमेट चेंज जैसी प्रॉब्लम यानी लगातार पोल्यूशन होना, गर्मी बढ़ना, तो ये प्रॉब्लम भी यहाँ पे लगातार इंक्रीज़ होती हुई नज़र आएगी, ठीक है। फिर उसके बाद में यहाँ पर आप देखोगे कि बहुत सारी जो स्पीशीज़ हैं, बहुत सारी जो अलग अलग जानवरों की प्रजातियाँ हैं, पेड़ पौधों की प्रजातियाँ हैं, वो एक खतरा फेस कर रही हैं, वो है एक्सटिंक्शन का खतरा।
यानी विलुप्त होती जा रही हैं। तो एटलीस्ट ये ध्यान रखना 97 मैमल्स, 94 बर्ड्स की स्पीशी और 482 प्लांट्स की स्पीशीज़, ये जो अलग अलग जानवरों और पेड़ पौधों की प्रजातियां हैं ना, ये इंडिया में कहीं ना कहीं इनको खतरा है एक्सटिंक्शन का, यानी आने वाले समय में कहीं ना कहीं ये प्रजातियां विलुप्त हो सकती हैं, ख़त्म हो सकती हैं। इसी वजह से यहाँ पर इन सभी प्रजातियों को एंडेंजर्ड कैटेगरी में रखा गया है आईयूसीएन की लिस्ट में। तो हमारी जो बायोडाइवर्सिटी है बहुत बड़े लेवल पर तो है, लेकिन बहुत बड़े लेवल पर खतरे में भी देखने को मिल रही है, ये आपने ध्यान में रखना है। अब हुआ क्या कि जो ये बायोडाइवर्सिटी का लॉस हो रहा है, लगातार ये ख़त्म हो रही हैं चीज़ें, इस ये चीज़ें लगातार इंक्रीज़ होती जा रही हैं, ये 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 जो ख़त्म हो रही है इसकी स्पीड लगातार बढ़ती जा रही है। तो इसको बचाने के लिए हमने क्या किया, अलग अलग देशों ने मिलकर एक कन्वेंशन बनाया जिसका नाम है कन्वेंशन ऑफ बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी। ठीक है, तो ये कन्वेंशन क्या है और इसको थोड़ा सा मैं आपको बताता हूँ। ये जो कन्वेंशन है बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी को लेकर, एक लीगली बाइंडिंग ट्रीटी है, अलग अलग देशों ने मिलकर यहाँ पर इस ट्रीटी को साइन कर रखा है। ठीक है, जहाँ पे इस ट्रीटी को, मतलब ये ट्रीटी लगभग वर्किंग में आ चुकी है 1993 से, और इस ट्रीटी को लगभग एक सौ नाइन, वन नाइन्टी सिक्स कंट्रीज़, जो एक सौ छियानवे कंट्रीज़ हैं, उन्होंने यहाँ पर इसको साइन कर रखा है। और इसी ट्रीटी के बेसिस पर इंडिया ने बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी एक्ट बनाया था 2002 के अंदर में, जिस पर्टिकुलर एक्ट के तहत हम लोग अपने इंडिया के अंदर बायोडाइवर्सिटी को प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवाते हैं। ठीक है ना, तो ये यहाँ पर दुनिया भर की कंट्रीज साथ में आई, उन्होंने यहाँ पे अपने देशों के अंदर बायोडाइवर्सिटी को बचाने के लिए एक ट्रीटी बनाई, कन्वेंशन ऑफ बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी, इसके बारे में आपने ध्यान में रखना है। अब होता यहाँ पर यह है कि पहली चीज़ तो ये समझना होगा कि जो बायोडाइवर्सिटी है, जो ये प्लांट्स और एनिमल्स की स्पीशीज़ हैं, ये हमारे लिए इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है, इनका महत्व क्या है। तो पहली चीज़ टू मीट सर्वाइवल नीड्स, यानी कि देखो सबसे जो इंपॉर्टेंट वैल्यू है बायोडाइवर्सिटी की वो ये है कि कई सारे लोगों का जो जीवन हो रहा है ना, उस जीवन को काटने में मदद करती हैं। बहुत सारे लोग यहाँ पर इन्हीं बायोडाइवर्सिटी के ऊपर डिपेंडेंट हैं। इनफैक्ट जो हमारी ट्रेडिशनल कम्युनिटीज़ हैं, बहुत लंबे समय से बहुत सारी कम्युनिटीज़ हैं, वो क्या कर रही हैं, वो जंगलों के अंदर आज के समय पर रह रही हैं, है ना। वहाँ की क्लॉथिंग पहनना, पूरी तरह से जंगल उनके लिए छत बना हुआ है, वहीं से यहाँ पर जो फूड है वो वो एक तरीके से कंज्यूम कर रहे हैं, खाना भी उनको वहीं से मिल रहा है। ठीक है, तो काफ़ी सारे लोगों की ज़रूरत है, पहली बात तो पहला महत्व तो यह है, और ये ख़त्म हो जाएगा तो मतलब लोगों की ज़िंदगी भी ख़त्म हो रही है। दूसरा महत्व है फार्मास्यूटिकल वैल्यू। जो बायोडाइवर्सिटी है ना, इसने हमारी मॉडर्न साइंस के अंदर, खासकर मेडिसिन के अंदर में बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन दिया है। क्योंकि मैंने आपको बताया इसमें बहुत सारे प्लांट्स हैं, बहुत सारे अलग अलग प्लांट्स हैं। अभी आपको पता होगा रिसेंटली तीन ऐसे ही पौधे हैं जिनको आईयूसीएन के खतरनाक वाली लिस्ट में डाला गया कि वो ख़त्म होने वाले हैं, लेकिन उन तीनों प्लांट्स का महत्व कितना ज़्यादा है, निमोनिया को ठीक करने के लिए, बीमारियों को, अलग अलग बीमारियों को ठीक करने के लिए उनका महत्व है। तो ये जो फार्मास्यूटिकल वैल्यू है ना इन प्लांट्स की, ये बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है। यानी कि आप कह सकते हो जो ट्यूमर है, ट्यूमर तक ठीक करने के भी यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट प्लांट्स यहाँ पे नजर आते हैं। मलेरिया ठीक करने के इंपॉर्टेंट प्लांट्स की प्रजाति नजर आती हैं, जिनसे दवाइयाँ बनाई जा रही हैं, मेडिसिन के अंदर उनका इस्तेमाल हो रहा है, उनके ऊपर रिसर्च भी चल रही है, ट्रीटमेंट किया दिया जा रहा है, बड़े बड़े हैवी पेशेंट्स को यहाँ पर ट्रीटमेंट दिया जा रहा है उन मेडिसिनल प्लांट्स से। तो कहीं ना कहीं इनकी फार्मास्यूटिकल वैल्यू भी है। तो दूसरा महत्व यहाँ पे ये हो गया, ऑब्वियस सी बात है, अभी हम महत्व के बारे में बात कर रहे हैं।
तीसरा इकोलॉजिकल सर्विस, यानी कि हमारे एनवायरनमेंट के लिए भी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि देखो ये जो एनवायरनमेंट है ना आपस में कनेक्टेड है, पेड़ पौधे जानवर आपस में कनेक्टेड है। एक प्रजाति खत्म होगी तो ये दूसरे को भी खत्म करेगी, ठीक है ना, तो ये एक्सटिंक्शन बढ़ता हुआ चले जाएगा। तो इकोलॉजिकली भी यहाँ पर इनका इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा होता है। तो ये तो हो गया यहाँ पर इसके इंपॉर्टेंस के बारे में। अब देखो क्या होता है ना, इस बायोडाइवर्सिटी कन्वेंशन के अंदर कुछ चैलेंजेस भी हैं, बहुत सारी परेशानियाँ भी हैं। वो चैलेंजेस क्या क्या हैं? पहली परेशानी है इरोजन ट्रेडिशनल ब्रीडिंग सिस्टम, यानी कि जो पुराने ज़माने में हम सिस्टम का इस्तेमाल करते थे ब्रीडिंग करवाने के लिए, वो सिस्टम आज के समय पर ख़त्म हो चुका है। एग्रीकल्चर को कमर्शियल पर्पज़ से लगातार बढ़ाया जा रहा है, ज़्यादा से ज़्यादा पैसा जनरेट करने की यहाँ पर बातचीत की जाती है, जिसके चक्कर में जो पुराने ज़माने का सिस्टम्स हैं वो सब यहाँ पर जो पुराने ज़माने की लोगों को नॉलेज हुआ करती थी वो सब कुछ नहीं कर रहे, सब आर्टिफिशियल तरीके से काम किया जा रहा है, एंशिएंट तरीके से काम नहीं किया जा रहा है। जो पुरानी नॉलेज है उन सबको यहाँ पर ख़त्म कर दिया गया है। तो एक बहुत बड़ा चैलेंज यहाँ पर यह है। एक और चैलेंज देखने को मिलता है conflict between forest rights and wild life conservation. एक तरफ हम यहाँ पे पेड़ पौधे जानवरों को बचाने की बात करते हैं, दूसरी तरफ यहाँ पर आप देखोगे उन्हीं पेड़ पौधे और उन जानवरों के ऊपर काफ़ी सारे लोग डिपेंडेंट हैं, बहुत सारे जंगलों के अंदर रहने वाली कम्युनिटीज़ हैं, तो इन सभी लोगों के लिए राइट्स हैं, ठीक है ना, उनके पास में फॉरेस्ट राइट है, जंगलों को बचाने के लिए वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन है, तो दोनों के बीच में कभी कभी कॉन्फ्लिक्ट देखने को मिलता है, है ना, दोनों के बीच में कभी कभी विवाद हो जाता है। यानी कि इससे होता यह है कि जंगलों को बचाने के लिए हम लोग काफ़ी बार क्या करते हैं, जो जंगल में रहने वाली कम्युनिटी है ना उनको हटाने की कोशिश करते हैं, उनको वहाँ से हटा दिया जाता है, जबकि वो चीज़ बहुत गलत है, क्योंकि वो कम्युनिटी जंगल में बहुत लंबे समय से रह रही हैं, ठीक है। वो जो फॉरेस्ट ड्वेलर हैं उनको पूरी तरह से नॉलेज है, उनके पास में सारी की सारी ट्रेडिशनल नॉलेज है कैसे जंगल को एक प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवानी है, ठीक है ना, क्योंकि वहीं से वो कमा रहे हैं, खा रहे हैं, उनको उसकी वैल्यू, उस सारी चीज़ सारी चीज़ें पता है। मैंने रिसेंटली एक रिपोर्ट भी डिस्कस करी थी करंट अफेयर के वीडियो में, याद आ रहा होगा। तो वही यहाँ पर मेंशन किया गया कि कहीं ना कहीं कि जो हमारा कॉन्फ्लिक्ट है फॉरेस्ट राइट और वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन के बीच में, वो भी कभी देखने को मिलता है, जिसके चक्कर में जो खासकर हमारे फॉरेस्ट ड्वेलर हैं उनको काफ़ी नुकसान फेस करना पड़ता है, उनको उनको उस एरिया से निकाल दिया जाता है, जबकि उनकी हम मदद लेकर क्या कर सकते हैं, अपने जंगलों को प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवा सकते हैं। फिर एक और बायोडाइवर्सिटी को एक और बहुत बड़ा चैलेंज है, वो है इंट्रोडक्शन ऑफ एग्जॉटिक स्पीशीज़। कई बार क्या होता है, बहुत सारी प्लांट्स और एनिमल्स की कई बार ऐसी प्रजातियाँ होती हैं जो बहुत खतरनाक होती हैं, बाहर की प्रजातियाँ होती हैं, और वो यहाँ पर एक एरिया में पूरी तरह से फैल जाती हैं, और फैलने के बाद वो हमारे एनवायरनमेंट को तो नुकसान पहुँचा ही रही होती हैं, उस एरिया के और भी प्लांट्स एनिमल्स को नुकसान पहुँचा रही होती हैं। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर बाहर का कोई पौधा है, वो एक एरिया में ग्रो करने लगा, मतलब एक वो उस एरिया का नेटिव पौधा नहीं है लेकिन वो ग्रो करने लगा, वो थोड़ा सा खतरनाक है, उसकी कोई वैल्यू ज़्यादा नहीं है और वो फैलता जा रहा है, फैलता जा रहा है, दूसरे ज़्यादा एरियाज़ को वो दूसरे जो पेड़ पौधे हैं उनको भी खाता जा रहा है और अपने आप को फैलाता जा रहा है।
तो बेसिकली ऐसी कई सारी स्पीशीज़ देखने को मिलती हैं जो कि यहाँ पर हमारे इन्वायरमेंट को पूरी तरह से डैमेज करने में सक्षम रहती हैं। तो वो यहाँ पर बताया गया कि बहुत सारी जो एलियन स्पीशीज़ है ना, इनकी वजह से भी बहुत सारे एनिमल्स जो हैं वो आज के समय पर ख़तरे में पहुँच गए हैं। बात क्लियर हुई। फिर एक और यहाँ पर कंसर्न है, चिंता वाली बात है, वो है ग्लोबल वार्मिंग और क्लाइमेट चेंज। सभी को पता है, लगातार टेम्परेचर का बढ़ना, गर्मी का बढ़ना, ग्लोबल वार्मिंग होना, इसके चक्कर में प्लांट्स और एनिमल स्पीशीज़ जो हैं वो कहीं ना कहीं परेशानियों को फेस कर रही हैं। उसके बाद में हम लोग क्या करते हैं, बहुत सारे पेस्टिसाइड वगैरह का इस्तेमाल करते हैं, कीटनाशक का भी इस्तेमाल करते हैं, है ना। तो इसके चक्कर में जो हमारा नेचुरल इकोसिस्टम है वो थोड़ा सा डैमेज होना स्टार्ट हो जाता है। फिर चोकिंग मैरीन बायोडाइवर्सिटी, यानी कि जो करंट टाइम पे हम लोग कितना सारा वेस्ट, जो कूड़ा करकट जनरेट कर रहे हैं, जो प्लास्टिक वेस्ट है वो यहाँ पर जनरेट हो रहा है। अब प्लास्टिक वेस्ट को प्रॉपरली मैनेज किया जाता नहीं है, इससे वो माइक्रो प्लास्टिक बनती है, छोटे छोटे प्लास्टिक के टुकड़े बनते हैं, वो ओशन में जाते हैं। ओशन में जाने के बाद में वो यहाँ पर आप कह सकते हो जो जानवर हैं, जो खासकर मछलियाँ वगैरह हैं, उनकी बॉडी के अंदर चले जाते हैं, उनकी जान ले लेते हैं। उसके साथ साथ अगर मान लो कोई मछलियाँ खा रहा है, है ना, तो बेसिकली वो जो है वो उस इंसान के अंदर माइक्रो प्लास्टिक वापस चली जाएगी, तो फूड चेन के अंदर ये एंटर कर जाएगी। तो ये डायरेक्टली हमारे मैरीन डाइवर्सिटी को अफेक्ट कर रही है और मैरीन बायोडाइवर्सिटी के साथ साथ में इंसानों को भी अफेक्ट कर रही है। तो जो यहाँ पर क्या है, जो हमारे यहाँ पे हरकतें हैं, खासकर प्लास्टिक वेस्ट वगैरह जो जनरेशन है, इसको प्रॉपरली मैनेज ना करना, ये एनवायरनमेंट के लिए कितना खतरा है, ये हमने इसके बारे में जान ही लिया है। बात क्लियर हो गई। चलो आगे आते हैं। अब सवाल ये उठता है कि हमारी बायोडाइवर्सिटी को जब इतना खतरा है तो क्या-क्या इनिशिएटिव्स हैं, क्या-क्या कदम हमने उठाए हैं बायोडाइवर्सिटी को प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवाने में। चलो समझते हैं। तो भारत ने क्या-क्या कदम उठाए पहले उसके बारे में समझेंगे। India business and biodiversity initiative को स्टार्ट किया गया। Wetland conservation and management rules 2010 वाले रूल्स लेकर आए गए। फिर उसके बाद में national plan for conservation of aquatic ecosystem को लेकर आया गया। देन उसके बाद में यहाँ पर आप देखोगे और ऐसे कदम उठाए गए जैसे कि wild life crime control bureau बनाया गया। अब ये तो बात करी हमने इंडिया के बारे में, अब बात करेंगे दुनिया भर के बारे में। दुनिया भर में इस प्रकार से कौन-कौन से इनिशिएटिव स्टार्ट करे गए हैं। दुनिया भर में कई सारे इनिशिएटिव को स्टार्ट किया गया। नगोया प्रोटोकॉल हो गया, ठीक है, साइट्स वाला जो प्रोग्राम हो गया वो स्टार्ट किया। World wide fund for nature हो गया। तो ये कुछ इनिशिएटिव है जो कि दुनिया भर ने स्टार्ट करे हैं बायोडाइवर्सिटी को बचाने के लिए। अब राइटर ये बोलते हैं कि हमें क्या करना चाहिए, what should be the way forward, आखिरकार क्या हमें आगे करना चाहिए। तो पहली बात तो हमें पूरे अपने बायोस्फीयर को एक प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवानी होगी। जो भी हमारा बायोस्फीयर है ना, उस मतलब बायोस्फीयर को हम लोग यहाँ पे बायोस्फीयर के माध्यम से प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवा सकते हैं। यानी कि इंडिया को ज़्यादा से ज़्यादा बायोस्फीयर रिजर्व की ज़रूरत है ताकि अपने बायोडाइवर्सिटी को हम बचा सकें। जब एक एरिया को बायोस्फीयर रिजर्व, रिजर्व डिक्लेयर कर दिया जाएगा तो वहाँ पर जो जानवर हैं, प्लांट्स हैं, उनको यहाँ पर पूरी तरह से बचाने के ऊपर काम किया जाएगा। दूसरा हमें क्या करना पड़ेगा, जो भी आज के समय पर हम प्लास्टिक जनरेट कर रहे हैं, प्लास्टिक वेस्ट हो गया और कई सारे वेस्ट हो गया है ना, तो उसको यहाँ पे कम करना होगा। और जापान ने एक नई टेक्नोलॉजी डेवलप कर ली है, खासकर वो टेक्नोलॉजी क्या है, प्लास्टिक को खाने वाला एक बैक्टीरिया है जिसको जापान में डिस्कवर किया गया। तो वो बैक्टीरिया क्या करता है, प्लास्टिक को खा लेता है और खाने के बाद में उस पॉलिस्टर को डाइजेस्ट भी कर लेता है।
तो ये एक अच्छा तरीका होता है, ऐसी बैक्टीरिया हम भी डेवलप कर सकते हैं जिससे कि जो प्लास्टिक है उसको यहाँ पर ख़त्म किया जा सके। फिर उसके बाद में तीसरा एक और इनिशिएटिव है, तीसरा मतलब क्या कर सकते हैं, जो इंडिजीनियस पीपल यानी जंगल में रहने वाले लोग हैं, जो हमारी फॉरेस्ट कम्युनिटी है, फॉरेस्ट ड्वेलर्स हैं, उन सब के जो राइट्स हैं, उनके सबके जो हक है ना, उसको यहाँ पे प्रोटेक्शन देना, क्योंकि वो जंगल में रह रहे हैं, वही जंगल को प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवा सकते हैं, वो आपसे ज़्यादा जानकारी रखते हैं, बहुत लंबे समय से वो जंगल से कनेक्टेड हैं, ठीक है। तो वो जंगल के ऊपर डिपेंडेंट है, तो ऐसा ना करो कि उनको जंगल से हटा दिया जाए। हटा दोगे वहाँ पे कंस्ट्रक्शन स्टार्ट होगा, लोगों का इन्वॉल्वमेंट बढ़ेगा, वो चीज़ खत्म हो जाएगी। वो अभी अवेलेबल है वहाँ पर, तो इतना ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट नहीं बन पा रहा है, वो यहाँ पर उस एरिया को प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवा रहे हैं, तो उनके जो भी राइट्स हैं उसको यहाँ पर प्रोटेक्शन देना भी हमारा काम बनता है। इससे हम एनवायरनमेंट को और ज़्यादा अच्छी तरीके से प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवा पाएंगे। बात क्लियर हो गई, ठीक है ना। तो एक चीपेस्ट यानी बहुत सस्ता तरीका और बहुत अच्छा तरीका यही है कि आप क्या करो, ट्राइबल पीपल के जो भी राइट्स हैं, जो उनके हक हैं, उनको यहाँ पर रिस्पेक्ट करो और उनको वहाँ पर रहने दो, ठीक है। अब जितनी बातें मैंने बताई इसी के बेसिस पर आप इसका आंसर लिख सकते हो, जो भी आपसे क्वेश्चन पूछा गया था इसका आंसर आप अटैम्प्ट कर सकते हो, ठीक है। तो ये पर्टिकुलर आर्टिकल आपको नजर आएगा और इस पर्टिकुलर आर्टिकल के अंदर ये बायोडाइवर्सिटी के बारे में बात की गई थी, मैंने समझाई दिया। इसके अलावा कोप 15 की जो मीटिंग हुई है, जो समिट हुआ है मॉन्ट्रियल के अंदर में, इसके बारे में मैंने कल ही आपको पढ़ा दिया था। मॉन्ट्रियल समिट क्या है, इसके अंदर जो जो अग्रीमेंट है थर्टी इस टू थर्टी का टारगेट रखा गया, यानी कि साल 2030 तक जो हमारी 30% तक दुनिया भर की ज़मीन है उसको हमें प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवाना है, वो हमने कल ही पहले आर्टिकल में कवर किया है, ठीक है। उसके अलावा की जो इंपॉर्टेंट चीज़ें थी वो मैंने सारी बता दी हैं। आई होप आपको क्लैरिटी मिल चुकी है। चलो चलते हैं अगले Editorial की तरफ। जो अगला Editorial है आपको वो ये देखने को मिलेगा, upholding the autonomy of election commission. आपको पता होगा भारत में इलेक्शंस को कंडक्ट करवाने के लिए एक पर्टिकुलर बॉडी है जिसको हम लोग इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के नाम से जानते हैं। लेकिन हो क्या रहा है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के अंदर जो लोग आ रहे हैं, जैसे चीफ इलेक्शन कमिश्नर हो गए, इनका जो अपॉइंटमेंट है वो यहाँ पर सरकार कर रही है। तो इसमें कहीं ना कहीं अपॉइंटमेंट में काफ़ी सारा झमेला देखने को मिलता है। तो क्या कर सकते हैं हम एक एक तरीके से इसको इंडिपेंडेंट बॉडी बनाने के लिए, क्योंकि अगर सरकार का ही रिप्रेजेंटेटिव बैठा होगा बैठा होगा तो वो सरकार को ही सपोर्ट करेगा, सही बात है, जो भी अपना व्यक्ति बैठाएगा वो उसी को सपोर्ट करेगा। तो यहाँ पे ये बोला गया कि कैसे हम लोग किसी इंडिपेंडेंट बॉडी को जनरेट कर सकते हैं, कैसे एक इंडिपेंडेंट बॉडी बनाई जा सकती है और उस इंडिपेंडेंट बॉडी का फ़ायदा क्या है, वो चीज़ें यहाँ पर राइटर ने मेंशन करी हैं। तो गौतम भाटिया साहब ने आर्टिकल लिखा है, दिल्ली के अंदर एक लॉयर हैं, तो समझते हैं इनके पॉइंट ऑफ व्यूज़ को, क्या बोलते हैं ये। इनका कहना यहाँ पर यह है कि आप देखोगे पूरे नवंबर के अंदर, पूरे दिसंबर के अंदर क्या चर्चा हुई है कि सुप्रीम कोर्ट ने एक केस देखा था इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का, कि जो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के अंदर जो अपॉइंटमेंट होता है उसको जो केस है वो यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट के पास में गया। अब हुआ क्या कि सुप्रीम कोर्ट ने इस पर्टिकुलर केस का जो जजमेंट है वो रिजर्व कर लिया, यानी कि आने वाले समय में हो सकता है नए साल पर या जनवरी के कुछ एक आध सप्ताह बाद इसके ऊपर ये अपनी जो सुनवाई है वो करेगा, अपना जो ऑर्डर है वो देगा, ठीक है। बोला यह गया कि कोर्ट के सामने दिक्कत क्या है। कोर्ट के सामने यहाँ पर इशू ये निकल कर आता है कि ये जो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया है ना, इसके अंदर जो भी अपॉइंटमेंट हो रहा है वो अपॉइंटमेंट एग्जीक्यूटिव कंट्रोल के अंदर में है। अब यानी कि सरकार डायरेक्टली कंट्रोल कर रही है, सरकार यहाँ पर इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के अंदर जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर्स हैं उनको अपॉइंट कर रही है, तो सरकार के अंडर में सारी चीज़ें आ रही हैं। तो इससे क्या हो रहा है, इससे कहीं ना कहीं यहाँ पर आप कह सकते हो कि एक ही चीज़ कंट्रोल, मतलब एक ही सरकार ही यहाँ पर इसके ऊपर कंट्रोल कर रही है, तो क्या ये कॉन्स्टिट्यूशनल है, संवैधानिक है? क्योंकि यहाँ पर ये बॉडी बेसिकली एक इंडिपेंडेंट बॉडी होनी चाहिए थी, लेकिन इंडिपेंडेंसी यहाँ पर देखने को मिल नहीं रही है। अपॉइंटमेंट यहाँ पर गवर्नमेंट कर रही है, तो इसकी इंडिपेंडेंसी कहाँ गई? ठीक है, तो यहाँ पे ये बोला गया, इसी पर्टिकुलर केस को देखा जा रहा है। तो आखिरकार ऐसा नहीं तो क्या होना चाहिए? राइटर ये बोल रहे हैं कि हम इस आर्टिकल में ये समझेंगे कि अगर ये नहीं तो क्या एग्जैक्टली होना चाहिए जिससे कि हम इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की जो इंडिपेंडेंसी है ना उसको मेंटेन करके रख सकते हैं। यानी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया एक इंडिपेंडेंट बॉडी रहे, उसको किसी की भी ना सुननी पड़े, अपने हिसाब से, अपने खुद के हिसाब से यहाँ पर वो सारे के सारे एक्शन ले पाए। ठीक है ना। अब इस पर्टिकुलर Editorial के अंदर राइटर मेंशन करते हैं कि आप देखोगे कुछ चीज़ें समझो, आप डेमोक्रेसी को समझो। डेमोक्रेसी के अंदर तीन इंपॉर्टेंट विंग्स होते हैं, तीन इंपॉर्टेंट चीज़ होती हैं। क्या क्या होता है? लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी। अब इसका मतलब क्या है, अब यहाँ पर मैं आपको बहुत क्लियर शब्दों में समझाता हूँ। लेजिस्लेचर क्या है? लेजिस्लेटिव वो है जो कि यहाँ पर लॉज को बनाता है, यानी कानून बनाता है, जैसे हमारा पार्लियामेंट हो गया, वो कानून बनाता है। ठीक है। एग्जीक्यूटिव क्या हो गया? एग्जीक्यूटिव जो कि बेसिकली यहाँ पर कानून को लागू करते हैं। ठीक है, जैसे यहाँ पे हमारे हेड ऑफ द स्टेट हो गए, यानी कि जो प्रेसिडेंट वगैरह हो गए, president, prime minister, chief minister, पूरा जो कैबिनेट है वो सब का सब एग्जीक्यूटिव है जो कि यहाँ पर कानून को लागू कर रहे हैं। फिर आती है जुडिशरी। जुडिशरी का क्या काम है? जुडिशरी यहाँ पर ये देखता है कि कानून सही से लागू हो रहा है या नहीं हो रहा है, कानून सही से लागू हो रहा है या नहीं हो रहा है, ये सारा काम किसके हाथ में? जुडिशरी के हाथ में। कोई कानून नहीं मानेगा तो जज वो उसको देख लेगा, हमारा जो कोर्ट है वो उसको देख लेगा। बात क्लियर हो गई। तो लेजिस्लेटिव, एग्जीक्यूटिव, जुडिशरी इस प्रकार से काम करती है। ये तीन इंपॉर्टेंट पिलर भी हैं इंडिया के, हमारे संविधान के। तो संविधान ये बोलता है कि तीन इंपॉर्टेंट विंग्स है, लेकिन ये देखो जो भैया इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया है जो कि भारत में इलेक्शंस को करवा रहा है इस जगह जगह पर, इसके अंदर जो इंपॉर्टेंट चेयरमैन, जो भी यहाँ पर इंपॉर्टेंट व्यक्ति है ना, वो सब कौन अपॉइंट कर रहा है? वो सब एग्जीक्यूटिव ही अपॉइंट कर रहा है, हमारी सरकारें ही अपॉइंट कर रही हैं, सरकार ही अपॉइंट कर रही है इसको और यही इलेक्शन करवा रहा है। अब ये बताओ कि इस बॉडी की इंडिपेंडेंसी कहाँ गई? अपने हिसाब से काम कर ही नहीं पाएगा, सरकार अपॉइंट करके भेज रही है तो सरकार वही सपोर्ट करेगा ये हर चीज़ में। तो वही बोला गया कि क्या करना चाहिए, इस इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को एक इंडिपेंडेंट बॉडी बनानी चाहिए। और वो इंडिपेंडेंट बॉडी कैसे बनेगी, समझते हैं इस बात को यहाँ पर, ये यहाँ पर ये राइटर बोलते हैं। क्लियर हो गई बात। राइटर ने यहाँ पर बोला कि हमें अगर इंडिपेंडेंट बॉडी बनानी है ना, तो जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के तीन विंग्स हैं, लेजिस्लेटिव, एग्जीक्यूटिव, जुडिशरी, इसके अलावा एक और चौथी ब्रांच बनानी होगी। चौथी ब्रांच क्या होगी? Integrity institution. इसका मतलब क्या है, कोई अलग से यहाँ पर एक इंडिपेंडेंट बॉडी बनाई जा सकती है जो कि जिसके अंदर किसी एक का रिप्रेजेंटेशन नहीं होगा। ऐसा नहीं है कि केवल जो रूलिंग में सरकार है वही यहाँ पर इसके अंदर रोल निभाएगी, ऐसा नहीं होगा।
यहाँ पर ओपोजिशन पार्टी और भी ढेर सारे लोग होंगे अलग अलग लेवल के, जो कि यहाँ पर किसी एक तरफ का मतलब आप कह सकते हो किसी फेवरेटिज्म जैसी चीज़ों को सपोर्ट नहीं करने वाले। तो चौथी यहाँ पर ब्रांच बनानी चाहिए, ऐसा यहाँ पर बोला गया। बात क्लियर हो गई। तो लेजिस्लेटिव, एग्जीक्यूटिव, जुडिशरी के अलावा एक चौथी ब्रांच होनी चाहिए जो कि अलग से काम करेगी। कहोगे चौथी ब्रांच का सर अभी भी समझ में नहीं आया, तो चलो एक एग्जाम्पल लेते हैं। राइटर ने एग्जाम्पल दिया है, एग्जाम्पल को ही समझते हैं। इन्होंने क्या बोला, एक सेकेंड रुक जाओ। चलो let us take example. Example लेते हैं राइट टू इन्फॉर्मेशन का, आरटीआई का। सबको पता है राइट टू इन्फॉर्मेशन 2005 के अंदर लेकर आया गया था। राइट टू इन्फॉर्मेशन का काम क्या है, सरकार से आप इन्फॉर्मेशन मांग सकते हो आरटीआई फाइल करके। होता यह है कि आप बताओ राइट टू इन्फॉर्मेशन को लेकर अगर मान लो कोई प्रॉपर इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं हुआ, यानी कि राइट टू इन्फॉर्मेशन को लेकर अगर कोई प्रॉपर इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं हुआ, इंफ्रास्ट्रक्चर मतलब कि कोई कमीशन नहीं बना, कोई वहाँ पर स्टाफ नहीं बैठा है, कोई प्रॉपर फंडिंग नहीं मिल रही है इस बॉडी को, तो क्या वो काम कर पाएगा? नहीं। तो मतलब आपको एक प्रॉपर इंफ्रास्ट्रक्चर ऑफ इम्प्लीमेंटेशन चाहिए ना, प्रॉपर अलग से एक बॉडी बनानी पड़ेगी ना जो कि आरटीआई को काम कर, आरटीआई को लागू करेगी। नहीं तो फिर आरटीआई क्या है, सिर्फ पेपर का काम हो गया ऐसे ही। आपको प्रॉपर आरटीआई को फंडिंग देनी पड़ेगी, वहाँ पे स्टाफ रखना पड़ेगा, एक कमीशन यहाँ पर फॉर्म करना पड़ेगा, तो वो सही से काम कर पाएगा। तो वही एग्जैक्टली यहाँ पर बोला गया कि ऐसे ही एक बॉडी बनानी पड़ेगी हमें जो कि चौथा पिलर होगा हमारा, जो चौथी ब्रांच होगी, ठीक है ना। उसके अपने आप में इंपॉर्टेंट टास्क होंगे और वो सारी चीज़ें यहाँ पर वो खुद परफॉर्म करेगा, इंडिपेंडेंट लेवल पर परफॉर्म करेगा। क्लियर हुई बात। अब ये क्या मेंशन करते हैं, ये बोलते हैं कि जो चौथा ब्रांच इंस्टीट्यूशन होगा ना, इसको भी ऐसी ज़रूरत हो गया ऐसे ही, लेकिन यहाँ पर यह ये है कि वो बॉडी इंडिपेंडेंट होनी चाहिए, कोई भी एग्जीक्यूटिव का कोई कंट्रोल ना हो, कोई भी पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव ना हो, वो इंडिपेंडेंट बॉडी हो, ठीक है। इंडिपेंडेंट होगी तो ही काम कर पाएगी। फॉर एग्जाम्पल, जैसे एक बार फिर से एग्जाम्पल देते हैं राइट टू इन्फॉर्मेशन का, आरटीआई का एग्जाम्पल लेते हैं। अब आरटीआई में क्या होता है कि आप आरटीआई फाइल करते हो ताकि जो सरकार ने काम किया है आप सरकार की इन्फॉर्मेशन निकाल सको, सरकार से ये सवाल पूछ सको, है ना। सरकार से आपको सवाल पूछने का हक है, लेकिन वो आरटीआई के माध्यम से आपको हक मिलता है। अब क्या है, जब आप पब्लिक डॉक्यूमेंट्स को मांगते हो ना सरकार से, तो बेसिकली यहाँ पर होता क्या है कि जो सरकार है अगर मतलब कुछ केसेस इसके अंदर आपको डॉक्यूमेंट दे देती है, लेकिन ज़्यादातर केसेस के अंदर वो कुछ ज़्यादा जानकारी देती नहीं है, ये आपको पता है। लेकिन होता यह है कि यहाँ पर एक इन्फॉर्मेशन कमिश्नर बैठा है, है ना, इन्फॉर्मेशन कमीशन बैठा है, जिससे आप यहाँ पर आरटीआई फाइल करो, ये आपको सारी जानकारी दे रहा है, ठीक है। आरटीआई के अंदर एक इन्फॉर्मेशन कमीशन बैठा है, ये सारी जानकारी आपको दे रहा है, क्योंकि आपने आरटीआई फाइल करा तो यही जानकारी देता है। लेकिन ये बताओ, ये जो इन्फॉर्मेशन कमीशन है इसको जब एग्जीक्यूटिव ही बैठा देगा, हमारी सरकार ही बैठा देगी, तो ये काम खुद कर पाएगा क्या? नहीं। ये तो सरकार जब जवाब देगी तो देगा, नहीं देगा, नहीं देगी तो नहीं देगा। तो मतलब इंडिपेंडेंट तरीके से काम कर पाएगा? नहीं कर पाएगा ये कमीशन। तो वही तो बात बोली गई, ऐसा हो भी रहा है कि जो आज के समय पर इंफॉर्मेशन कमीशन बैठा है ना, इसको इंडिपेंडेंट होने की ज़रूरत तो है, लेकिन वो है नहीं इंडिपेंडेंट। यहाँ पर एक बहुत बड़ा रोल सरकार का है, सरकार ने उसको अपॉइंट करके बैठा रखा है।
ठीक है। तो वही बोला गया कि ऐसे ही हमें कुछ भी नहीं चाहिए, हमें बिल्कुल इंडिपेंडेंट बॉडी चाहिए जहाँ पर किसी एक का कंट्रोल ना हो, खासकर हमारी सरकार का कंट्रोल ना हो। क्लियर हुई बात। ऐसे यहाँ पर जो सेंट्रल इन्फॉर्मेशन कमीशन है ना, इसके अंदर जो भी अपॉइंटमेंट का कंट्रोल वगैरह है वो सब यहाँ पर गवर्नमेंट के पास में है। इस चक्कर में ये जो बॉडी होती है ना, ये बिना दांत की बॉडी है, ये कुछ कर नहीं सकती। सरकार जो बोलेगा उसके हिसाब से ये बॉडी काम करेगी, सरकार इन्फॉर्मेशन देगी तो वो देगा आपको, वरना नहीं देगा। ठीक है, ये बात क्लियर हो गई। अब राइटर बोलते हैं कि भैया एग्जाम्पल लेते हैं हम अलग अलग देशों के। अलग अलग देश ऑलरेडी चौथी ब्रांच के ऊपर काम कर रहे हैं, यानी एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेटिव और साथ ही साथ में जुडिशरी के अलावा वो चौथी ब्रांच बना चुके हैं। फॉर एग्जाम्पल साउथ अफ्रीका, आप साउथ अफ्रीका का एग्जाम्पल लो, एक सेकेंड रुक जाओ। साउथ अफ्रीका के साथ साथ जो कीनिया है, कीनिया का संविधान देखो, साउथ अफ्रीका का संविधान देखो, तो इन्होंने ऑलरेडी यहाँ पर चौथे ब्रांच बनाने की बातचीत कर दी है। जैसे ह्यूमन राइट कमीशन हो गया, इलेक्शन कमीशन हो गया, ये सारे के सारे इंटीग्रिटी इंस्टीट्यूशंस कहलाएंगे, ठीक है ना। तो इनको इंडिपेंडेंट होने की ज़रूरत है। इनका अंदर जो भी यहाँ पर इंपॉर्टेंट व्यक्ति होगा उसका जो अपॉइंटमेंट होगा वो इंडिपेंडेंट तरीके से हो, उसका झुकाव किसी की तरह साइड ना हो, वो इंडिपेंडेंट तरीके से काम कर सके। तो वो चीज़ें साउथ अफ्रीका, कीनिया के अंदर चल रही है। हालांकि हमारा भारतीय संविधान भी इसके बारे में बातचीत करता है, ठीक है, हमारा संविधान भी यहाँ पर इसके बारे में बातचीत करता है, एक चौथे ब्रांच के बारे में बताता है। जो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया है ना, ये खुद एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल है कि ये इंडिपेंडेंट कमीशन होना चाहिए, इंडिपेंडेंट बॉडी होनी चाहिए। उसके बाद स्कैग यानी controller and auditor general of India, public service commission, national commission for scheduled caste, ये जो बॉडीज़ हैं, ये सारी बॉडीज़ यहाँ पे चौथी ब्रांच इंस्टीट्यूशन ही हैं। ये सारी बॉडीज़ यहाँ पर इंडिपेंडेंट होनी चाहिए। लेकिन इंडिया में प्रॉब्लम यहाँ पर यह है कि इन बॉडीज़ के अंदर जो अपॉइंटमेंट हो रहा है वो हमारी सरकार कर रही है, वो हमारे प्रेसिडेंट काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स कर रहे हैं, ठीक है। गवर्नमेंट डिसाइड कर रही है यहाँ पे किसको बैठना है किसको नहीं बैठना, तो गवर्नमेंट जब डिसाइड कर रही है तो गवर्नमेंट के हिसाब से ही काम करेंगे ना। तो ये एक प्रॉब्लम यहाँ पर नज़र आती है राइटर को। फिर ये मेंशन करते हैं कि देखो जो अपॉइंटमेंट है किसी बॉडी के अंदर और उसका कंट्रोल है, वो दोनों लिंक होता है, क्योंकि सरकार ने अपॉइंटमेंट करा तो सरकार ही उसको अपने हिसाब से कंट्रोल कर रही है, ये बात समझ लेना, क्योंकि सरकार ने अपना बंदा बैठा रखा है ना, तो वो अपने हिसाब से कंट्रोल करती हुई नजर आएगी। जैसे साउथ अफ्रीका के अंदर अगर आप देखोगे तो एक जजमेंट भी आता है और उस जजमेंट के अंदर लैंडमार्क जजमेंट में ऑलरेडी ये मेंशन कर दिया गया है कि जो इंडिपेंडेंस है ना, वो इंडिपेंडेंस इम्पॉसिबल है अगर यहाँ पर सरकार अपनी साइड से अपॉइंटमेंट कर कर किसी को बैठा रही है तो। अगर किसी का अपॉइंटमेंट सरकार कर रही है तो वहाँ पे उस बॉडी का इंडिपेंडेंट होना बिल्कुल इम्पॉसिबल नज़र आएगा। तो उसी चक्कर में राइटर ने मेंशन किया कि बिल्कुल ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि भारत के पास में भी एक ऐसी बॉडी आनी चाहिए जहाँ पर मतलब ऐसी बॉडीज़ हों जो अपॉइंटमेंट प्रोसेस है वो एक जना ना करे, अपॉइंटमेंट प्रोसेस के अंदर काफ़ी सारे लोग हों, अपोजिशन लीडर्स भी हों, प्राइम मिनिस्टर हों, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हो, सभी लोगों सब मिलकर यहाँ पर अपॉइंटमेंट करें तो वो ज़्यादा प्रोसेस है, वो ज़्यादा अच्छा रहेगा।
तो अपॉइंटमेंट प्रोसेस क्या होना चाहिए मैंने आपको बताया, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि जो अपॉइंटमेंट प्रोसेस है इसके अंदर सरकार होनी चाहिए, चलो ठीक है, सरकार के साथ साथ अपोजिशन पार्टी, इंडिपेंडेंट एक्सपर्ट्स बहुत इंपॉर्टेंट, जुडिशियल एक्सपर्ट्स, ये सभी लोग होने चाहिए। अगर ये, क्योंकि एक ही जन अपॉइंटमेंट कर रहा है, केवल सरकार ही कर रही है, तो वो व्यक्ति सरकार के हिसाब से काम करेगा। अगर ये सब लोग होंगे तो हमारे पास में चीज़ें होंगी, क्योंकि अपोजिशन भी यहाँ पर होगा, इंडिपेंडेंट एक्सपर्ट्स भी होंगे, जुडिशियल एक्सपर्ट्स भी होंगे, तो यहाँ पर चीज़ें हम लोग के पास में थोड़ी सी क्लियर होंगी, सामने होंगी, ठीक है। तो ये बात यहाँ पर मेंशन की गई। तो खैर यहाँ पर इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का जो मुद्दा है वो आगे सुनवाई होगी तो आगे पता चलेगा, बट ये हम लोग को रिक्वायरमेंट है चौथे ब्रांच की, जिसके बारे में आपने अभी जानकारी ली है। क्लियर हो गया। अब हम लोगों ने वैसे तो जो क्वेश्चन है मेंस का वो ले लिया है ना, वो तो मैंने आपको बता ही दिया है। उसके अलावा एक आर्टिकल ये है, महाराष्ट्र और कर्नाटका के डिस्प्यूट के बारे में चर्चा कर रहा है, तो अगेन इसको आप स्किप कर सकते हो और केवल और केवल यही दो Editorial आपको पढ़ने हैं जो कि काम के हैं, इसके अलावा कुछ नहीं पढ़ना है। और दोस्त कल एक आर्टिकल कार्बन मार्केट वाला था, है ना, याद होगा, तो कार्बन मार्केट वाला आर्टिकल मैं आपके साथ में कल डिस्कस करूंगा। कल टेक्स्ट एंड कॉन्टेक्स्ट पर एक आर्टिकल आया था कार्बन मार्केट करके, हालांकि वो मैं पढ़ा चुका हूँ, ऐसा नहीं है मैंने नहीं पढ़ाया है। जब मैंने आपको पढ़ाया था ना कार्बन क्रेडिट के बारे में, तभी उसके बारे में बताया था, लेकिन कोई बात नहीं, आप वैसे अगर आपका सोच आप सोच रहे हो कब पढ़ाया तो मैं आपको बता सकता हूँ, नौ दिसंबर को पढ़ाया है, नौ दिसंबर नहीं बारह दिसंबर को, बारह दिसंबर को मैंने कार्बन क्रेडिट के बारे में पढ़ाया हुआ है, तो आप वहाँ से भी चेकआउट कर सकते हो, ठीक है ना। लेकिन कोई बात नहीं, कल मैं पढ़ाऊँगा। कार्बन मार्केट के बारे में मैंने कल इसलिए नहीं पढ़ाया क्योंकि इन्फॉर्मेशन ज़्यादा नहीं थी, वो आर्टिकल इंपॉर्टेंट है नो डाउट, लेकिन हमारे पास में गूगल पे ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं है, क्योंकि मैं चाहता हूँ एक प्रॉपर उसके रिगार्डिंग आपको नोट्स मिल जाएँ, प्रॉपर कॉन्टेंट मिल जाए, जैसे मैं कई सारे टॉपिक्स को लेकर आपको प्रोवाइड करवा देता हूँ, ठीक है। तो थोड़ा सा वेट करो, कल आपको कार्बन मार्केट के बारे में पढ़ा दिया जाएगा, डू नॉट वरी. अब आखिरी आर्टिकल पर आते हैं, उसके बाद एक और छोटा सा आर्टिकल है, फिर उसके बाद अपने वीडियो को समाप्त करेंगे। एक सेकेंड रुक जाओ, अरे यार स्टार्टिंग में आ गए हम तो, एक सेकेंड। ये बीच के रीजनल पेजेस होता है, रीजनल पेजेस को स्किप कर सकते हो, रीजनल पेजेस में कुछ काम का होता नहीं है, ठीक है। ये हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया, ये भी डिस्कस कर लिया, ये भी डिस्कस कर लिया, हाँ ये आर्टिकल रह गया था। तो लोकसभा के मेंबर हैं, उनकी डिमांड ये है कि जो भैया ड्रग अब्यूज़ है, जो खासकर आज के समय पर बहुत सारे जो व्यक्ति हैं ना वो ड्रग के एडिक्शन में हैं, तो उस ड्रग अब्यूज़ को यहाँ पर कम किया जाए और कम करने के लिए यहाँ पे कुछ लॉज की आवश्यकता है, तो उसकी मांग करी है लोकसभा के मेंबर ने कि भैया ड्रग के एडिक्शन को रोकने के लिए कुछ कानून की हमें ज़रूरत है, तो उसको लेकर यहाँ पर आर्टिकल बताया गया। वैसे ड्रग एडिक्शन क्यों बढ़ रहा है, आपको यहाँ पर इसके बारे में नीचे पॉइंट ऑफ व्यूज़ लिखने हैं, मतलब रीज़न क्या है, इंडिया के अंदर ड्रग मिनेस क्यों देखने को मिल रहा है, लगभग पांच रीजंस आपको बताना है। मतलब इंडिया के अंदर जो ड्रग है इसकी तस्करी इतनी बढ़ती हुई नज़र आ रही है, मैंने कई बार आपको पढ़ाया, याद होगा, सर्च कर सकते हो, टेलीग्राम पर आपको मिलेगा इसके बारे में इन्फॉर्मेशन। तो पाँच रीज़न बताना है क्यों भारत में यहाँ पर जो ये ड्रग अब्यूज़ है वो थोड़ा सा इंक्रीज़ होता हुआ नजर आ रहा है, तो इसकी चक्कर में वो आर्टिकल हाईलाइट किया गया था। तो पाँच रीज़न फटाफट नीचे कमेंट सेक्शन में लिख दो, जिसके भी अच्छे रीजंस होंगे उसको मैं पिन कर दूंगा।
चलो अब आते हैं हम लोग अपने प्रीलिम्स के सवाल के ऊपर। तो आपसे स्टार्टिंग में सवाल पूछा गया था कि इंडिया के रेफरेंस में देदवाना, कुचामन, सारगोल, खातू, ये जो नाम है ये किस चीज़ के नाम है? Glacier, mangrove areas, Ramsar site या सेलिन लेक्स। तो इसका सही उत्तर है option number D, saline lakes. तो खारे जो झीलें हैं ना उनका नाम है ये दिदवाना, कुचामन, सारगोल, खातू, ये झीलों के नाम है जिसमें खारा पानी देखने को मिलता है। बात क्लियर हुई? चलो इसी के साथ में करते हैं हम लोग अपने लेक्चर को समाप्त और मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।